अगर आप में भी जुनून है सफलता का, 30 में से 30 CDP में लाने का, तो जुड़ना ना भूले आशीष की मस्ती की पाठशाला रोज सुबह 10 बजे teachers adda पर। अगर आप में भी जुनून है सफलता का, 30 में से 30 CDP में लाने का, तो जुड़ना ना भूले आशीष की मस्ती की पाठशाला रोज सुबह 10 बजे teachers adda पर। अगर आप में भी जुनून है सफलता का, 30 में से 30 CDP में लाने का, तो जुड़ना ना भूले आशीष की मस्ती की पाठशाला रोज सुबह 10 बजे teachers adda पर। अगर आप में भी जुनून है सफलता का, 30 में से 30 CDP में लाने का, तो जुड़ना ना भूले आशीष की मस्ती की पाठशाला रोज सुबह 10 बजे teachers adda पर। अगर आप में भी जुनून है सफलता का, 30 में से 30 CDP में लाने का, तो जुड़ना ना भूले आशीष की मस्ती की पाठशाला रोज सुबह 10 बजे teachers adda पर। अगर आप में भी जुनून है सफलता का, 30 में से 30 CDP में लाने का, तो जुड़ना ना भूले आशीष की मस्ती की पाठशाला रोज सुबह 10 बजे teachers adda पर।
नमस्कार मेरे साथियों, मेरे भावी शिक्षकों नमस्कार। आप लोग जुड़ चुके हैं आशीष के साथ मस्ती की पाठशाला में एक अद्भुत शो के अंदर। तो सभी भावी शिक्षकों को तहे दिल से मेरी तरफ से अभिनंदन करता हूं। आपके इस अद्भुत शो में, CDP स्पेशल शो में आप सभी दोस्तों का अभिनंदन करता हूं। कैसे मेरे भावी शिक्षकों? सोनम, राशु, रिद्धि, शिल्पा, साक्षी, मैं देख पा रहा हूं सुनील कुमार, मोहम्मद तौफीक, आरती, राज, विक्रम, पूनम, विकास, गुलनाज, अनुज, सुप्रिया, प्रीतम, आयुषी, जुबैदा, निशा, रुचि, कोयल, सभी मेरे भावी शिक्षकों कैसे हैं भाई आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आपकी तैयारी बहुत बढ़िया चल रही होगी, बहुत ही शानदार चल रही होगी आपकी तैयारी और बहुत ही बेहतरीन करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो मेरी तरफ से सभी दोस्तों को एक एनर्जी वाला डोज, एक बार फुल एनर्जी के साथ तैयार हो जाइए। और कैसे हो आप सभी लोग? केम छो? मजा मा छो? एकदम बढ़िया चल रहा है, मजा मा छो? एक बार एनर्जी के साथ बताएंगे। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, प्यारी प्यारी वाली गुड मॉर्निंग मेरे साथियों, प्यारी प्यारी वाली गुड मॉर्निंग, एनर्जी ड्रिंक वाली गुड मॉर्निंग। क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया। नमस्कार नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मैं आपको बता दूं, आपको सबको पता है कि आपका सीटेट का admit card हो सकता है सेकंड वीक में आ जाए और आपका एग्जाम जो है जैसा कि बताया जा रहा है 16 दिसंबर से आपके पेपर शुरू हो जाएंगे। 16 दिसंबर से आपके पेपर शुरू हो जाएंगे और आज है 3 तारीख। हमारे पास बहुत लिमिटेड दिन बचे और आपका हर दिन, हर अगला दिन दोस्तों, अब मैं जो भी कराऊंगा 10-12 दिन के अंदर उसको बहुत ध्यान से देखें और समझने की कोशिश करें, रटने की कोशिश बिल्कुल ना करें। मैंने रटने की कोशिश बिल्कुल, क्योंकि इस बार जो पेपर आएगा बहुत ही ज्यादा अलग आने वाला है, बहुत ज्यादा आपके कॉन्सेप्ट पर आधारित होगा, रटने पर आधारित नहीं होगा। बार बार बताना चाहूंगा मैं, रटने पर आधारित नहीं होगा मेरे दोस्त। तो कल मैंने दोस्तों एक शो करवाया, आप कितने लोगों ने ये वाला शो देखा? कल मैंने एक बहुत ही स्पेशल शो करवाया, सीटेट दिसंबर जनवरी, बस 10 दिन ये पढ़ लो। ध्यान रखिएगा मेरी बात को, बस 10 दिन ये पढ़ लो और 120 नंबर पक्का आएंगे। और पिछली बार भी यही करा था। कितने लोगों ने देखा था मेरे दोस्त? कितने लोगों ने देखा था दोस्तों? मैं भाई जैसा कि आपको बता दूं, मैं फिर बताना चाहूंगा, अभी कई लोग सोच रहे हैं सर मैं यूपी टेट के लिए हूं बेटा, क्या नहीं पढ़ूंगा? अरे मेरे भाई ध्यान से बात तो सुनिए। सबसे पहले इसकी बात करें, कितने लोगों ने ये वाला शो देखा था?
सभी लोगों ने देखा था ये वाला शो? बेटा जिसने नहीं देखा, आपके वीडियो में पड़ा हुआ है ये वाला शो, इसको बहुत ध्यान से देखें। इसमें CDP के साथ साथ आपके 5 के 5 सब्जेक्ट के बारे में बताया गया है कि आपको क्या पढ़ना है 10 दिनों में और कैसे आपको मिलेगी सफलता। तो जिसने नहीं देखा जरूर देख ले मेरे भाई, जरूर देख ले। और जिसने देखा होगा उसको बहुत इसका फायदा मिला होगा, बहुत इसका फायदा मिला होगा। बहुत बढ़िया मेरे दोस्त। और फिर मैं कहूंगा ये क्लास सीटेट के साथ साथ आपके यूपी टेट, आपके हरियाणा टेट और आपके सुपर टेट तीनों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। मैं पढ़ा रहा हूं उसको बड़े ध्यान से देखिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जिसने नहीं देखा अपने ग्रुप में शेयर कर दे, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा पे सब पे शेयर कर दें, ताकि हर एक साथी जो सीटेट की तैयारी कर रहा है, जो यूपी टेट की तैयारी कर रहा है, हर एक साथी वो वाला शो देख ले बेटा, बहुत ज्यादा जरूरी है। तो शुरू करते हैं। जिसके अंदर जीत का जुनून है, हाँ सर मैं आपके साथ तैयार हूं, ये क्लास उनके लिए है। जिसके अंदर वो जुनून है कुछ कर दिखाने का बेटा, तो ये क्लास आपके लिए है। तो एक बार हो जाए तैयार सीटेट वालों, सुपर टेट के लिए, हरियाणा टेट और यूपी टेट। 10 बज चुके हैं, 10 बज चुके हैं और 10 बजे CDP स्पेशल क्लास, 10 बज चुके हैं CDP स्पेशल क्लास। भाई बहुत बढ़िया। देखो पिंकी पांडे कह रही है सर आपने कल एसएसटी के बारे में बताया था और मैंने बुक भी डाउनलोड कर लिया। वाह भाई वाह पिंकी, बहुत बढ़िया बेटा, पढ़ना भी शुरू कर दो। तो बेटा 10 बज चुके हैं, 10 बजे का आपका स्पेशल शो तैयार हो चुका है। आज मैं क्या पढ़ाने वाला हूं, आज मैं क्या पढ़ाने वाला हूं, बचपन में बहुत सवाल करते थे लोग, अकल बड़ी या भैंस, आज इसके बारे में जानेंगे, आज इसके बारे में जानेंगे। पहले अकल बड़ी या भैंस। और दोस्तों मैं पढ़ाऊंगा आपको आईक्यू, जैसा कि आज के थंबनेल में लिखा हुआ है, सारी इंटेलिजेंस की थ्योरी आज आपको एक साथ मिलेगी। और ये आपके कितने नंबर पक्के कराएगी बेटा, 10 नंबर पक्के कराएगी, 10 नंबर पक्के कराएगा आज का ये एक वीडियो। तो बड़ा ही ध्यान से देखिए आईक्यू होता क्या है ये सब। और दोस्तों सारी इंटेलिजेंस की थ्योरी, चाहे गार्डनर साहब हैं, अल्फ्रेड बिने हैं, स्पीयरमैन है, थॉर्नडाइक हैं, चाहे जिनकी कोई सी भी थ्योरी है, जो भी आपके पॉइंट, ये आज सारा आज की क्लास में कवर होगा। यानी आज की क्लास से आपके 10 नंबर पक्के होने वाले हैं, 10 नंबर पक्के होने वाले हैं। तो तैयार है बेटा सभी लोग? अकल के बारे में करेंगे भाई, बिल्कुल सही कहा, अकल बढ़िया भैंस। और उसके बाद दोस्तों क्या होगा, सीटेट का दंगल, क्या होगा, हरियाणा टेट का दंगल, सुपर टेट का दंगल और यूपी टेट का दंगल। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ। तो दोस्तों शुरू करते हैं और शुरू करते हैं। और जैसा कि मैंने बताया, नई शिक्षा नीति कह रही है बेटा फैक्ट्स नहीं आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा। आपको सोच मेरे भाई, अपनी सोच को बदलना पड़ेगा। तो ये क्लास में सोच को बदलिए, रटना नहीं है, अपने कॉन्सेप्ट को समझिए। कॉन्सेप्ट फिर मैं बता रहा हूं क्यों, क्योंकि न्यू एजुकेशन पॉलिसी ने क्लियर कर दिया है इस बार सीटेट में बहुत ज्यादा बदलाव होगा। इस बार सीटेट में क्या होगा, बहुत ज्यादा बदलाव होगा मेरे दोस्त। तो ये वाली आदत बिल्कुल छोड़ दे, मैं क्लास में बार बार बोल रहा हूं, बार बार बोल रहा हूं, ये आदत बिल्कुल छोड़ दे मेरे भाई। और शुरू करते हैं अकल बढ़िया भैंस। बचपन बहुत सुना था दोस्तों, अल्फ्रेड बिने ने इसका कॉन्सेप्ट दिया था दोस्तों। शुरू करते हैं तो इसके बाद शुरू करते हैं दोस्तों, इंटेलिजेंस के बारे में जानेंगे। इसे क्या बोलते हैं? बुद्धि बोलते हैं, बुद्धि बोलते हैं। यहां से जो सवाल बनता है, यहां से जो सवाल बनता है मेरे दोस्त, मेरे शब्दों को ध्यान से देखिएगा। पप्पू ट्रिक, पप्पू ट्रिक क्या कहती है? बा से बुद्धि होता है, बा से विनय होता है। तो विनय साहब ने सबसे पहले बुद्धि के बारे में बताया था। मेरी बात सबको समझ में आ रही है? विनय साहब ने बुद्धि के बारे में, दोस्तों मैं फिर बता रहा हूं, ये पप्पू ट्रिक आपकी कहती है सबसे जो पहला सवाल बनता है इंटेलिजेंस बुद्धि क्या है, और सबसे पहले इसके बारे में किसने बताया था मेरे दोस्त? तो बा से आपका बुद्धि है और बा से आपका विनय है। एक नंबर का सवाल यहां पे खट्ट से पक्का होता है। समझ में आ रही बात? बा से बुद्धि है, बा से विनय है। बिल्कुल मस्ती की पाठशाला। अब दोस्तों बुद्धि की अगर बात करें, आप लोग सुबह सुबह उठते हैं, जब आप लोग दोस्तों सुबह सुबह उठते हैं तो दोस्तों क्या प्लान होता है मन में? मन में कुछ चल रहा होता है, मन में कुछ चल रहा होता है इंटेलिजेंस के बारे में। आप अपनी रोजमर्रा का प्लान डिसाइड करते हैं, आज उठूंगा 10 बजे, सबसे पहले आशीष सर की क्लास अटेंड करूंगा, आज मेरे को वाला फॉर्म डाल देना है, आज मेरे को प्रिपरेशन कर लेनी है, आज मेरे को जो कल से काम पेंडिंग चल रहा है आज वो करना है। ये सारा सुबह उठते ही दिमाग में खटाखट खटाखट आना शुरू हो जाता है। भैया किसकी वजह से? बुद्धि की वजह से। और बुद्धि का कॉन्सेप्ट दिया किसने सबसे पहले? अल्फ्रेड बिने साहब ने दिया। समझ में आ रहा है किसने दिया? अल्फ्रेड बिने साहब ने दिया। बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल सही कहा बेटा, बिने ने दिया। इसके बाद थोड़ा सा आगे चलेंगे, थोड़ा सा आगे देखेंगे मेरे भाई, देखिएगा यहां पे अगर हम बात करें, सीधी सी बात अगर बात करें, यहां पे हम बिने साहब ने इसके बारे में बताया, लेकिन हम बात करेंगे आईक्यू के बारे में। इसके बाद बात करेंगे, सीधा मुद्दे पे आ जाइए, सीधा मुद्दे पे आ जाइए। जो यहां पे बार बार सवाल बनता है, बार बार जो यहां पे सवाल बनता है, बिने साहब ने दिया। अब इसके बाद जानेंगे ये बुद्धि का आईक्यू होता क्या है। किसी को इसका फुल फॉर्म पता है मेरे साथियों? किसी का इसको फुल फॉर्म पता है? ये पेपर में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल यहां से आना ही आना है, नोट कर लें, ये पेपर में आना ही आना है। आईक्यू का मतलब क्या होता है और ये क्या बताता है, इसके बारे में जानेंगे। कौन बताएगा इसका आंसर? बहुत बढ़िया, अरे गुरुजी बहुत बढ़िया, क्या बात है। रोहित पाल, इंदु गुप्ता, आईक्यू का मतलब बेटा, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह। कौन बताएगा सबसे पहले? एक बार एनर्जी दिखाओ। हिबा अनवर, साक्षी राठौर, शानू आदर्श, बेटा बहुत बढ़िया। आईक्यू मतलब क्या है? इंटेलिजेंस कोशेंट, कोशेंट बेटा अगर बोले तो बुद्धि लब्धि, बुद्धि लब्धि की बात कर रहे हैं। बहुत ही शानदार, क्या बात कर रहे हैं? बुद्धि लब्धि की बात कर रहे हैं। ये बताता है कौन सा बालक कितना इंटेलिजेंट। अगर देखिए भाई, अब मैं आपसे पूछूं इस ट्रायंगल में कितने त्रिभुज हैं, मैं आपसे पूछूं इस ट्रायंगल में कितने त्रिभुज है, जरा खट्टे से आंसर बताएं तो, खट्टे से आंसर बताएं मेरे भाई, फटाफट से जरा बताएं। बहुत बढ़िया इंटेलिजेंट क्वेश्चन बता रहे हैं कि क्या एक है, दो है, तीन है, चार है, भाई बताएं एक बार जरा। सबसे पहला आंसर, सबसे पहला आंसर, वाह भाई वाह यार, देख के मजा ही आ रहा है दोस्तों, बहुत ही अच्छा लग रहा है। क्या बात है, क्या बात है, एकदम एनर्जी के साथ खेलते हुए कह रहे सर चार हैं, अक्सर बच्चा 1 2 3 और ये 4। ये आपने बुद्धि के थ्रू आंसर दिया। कैसे आंसर दिया? बुद्धि के थ्रू आंसर दिया है बेटा, बिल्कुल सही कहा, बुद्धि के थ्रू आंसर दिया है। तो मेरे भाई ये जो इंटेलिजेंट क्वोशंट है, जो मैंने अभी आपको बताया, इंटेलिजेंट क्वोशंट जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका सबसे पहला, इसका मीनिंग आईक्यू का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, इंटेलिजेंट क्वोशंट, बुद्धि लब्धि जिसे बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बुद्धि लब्धि। अब देखिएगा ये पीपीटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बुद्धि लब्धि, इंटेलिजेंट क्वोशंट, सबसे पहले दोस्तों जो मैंने आपको बताया इंटेलिजेंट क्वोशंट का जो कॉन्सेप्ट है, यहां से 3 नंबर का सवाल पूछा जाता है। अपने 3 नंबर पक्के करेंगे मेरे भाई, और हर पेपर के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पेपर के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला सवाल, इसका कॉन्सेप्ट दिया किसने था? तो विलियम स्टर्न। नोट कर लें दिमाग में। इसका अगर कॉन्सेप्ट की बात करेंगे, इसका अगर संप्रत्यय किसने दिया था तो विलियम स्टर्न ने दिया था। सबको समझ में आ रहा है? 1 नंबर आपका यहां से पक्का होगा। अगर इसके फॉर्मूले की बात करेंगे, दूसरा नंबर, इसका अगर आईक्यू का फॉर्मूला किसने दिया था मेरे भाई, तो टर्मन ने दिया था। दूसरा नंबर, बात समझ में आ रही है? इसका अगर कॉन्सेप्ट किसने दिया? विलियम स्टर्न ने दिया। उसके बाद इसका फॉर्मूला किसने दिया? टर्मन ने दिया। तीसरी बात, मेंटल एज जिसे मानसिक बुद्धि बोलते हैं, वो किसने बताया? एल्फ्रेड बिने ने बताया। कई बार आप सवाल करते हैं ना, तो ऐसे सवाल फंस जाते हैं, ऐसे सवाल फंस जाते हैं। तो दोस्तों यहां पे ध्यान रखिएगा, अगर मैं आपसे पूछूं आईक्यू का कॉन्सेप्ट किसने बताया था, तो आपका आना चाहिए विलियम स्टर्न। अगर मैं पूछूं फॉर्मूला किसने दिया था तो टर्मन। अगर मैं पूछूं मानसिक बुद्धि के बारे में किसने बताया था तो एल्फ्रेड बिने। तीनों क्लियर हो गए, ये 3 इडियट्स वाली कहानी क्लियर हो गई मेरे भाई बताइए, 3 नंबर वाली कहानी क्लियर हो गई? अगर हाँ तो एक बार सभी लोग बताएंगे। फॉर्मूला टर्मन ने दिया था, बात समझ में आ रही है? फॉर्मूला क्या दिया था? टर्मन ने दिया। अब दोस्तों यहां देखेंगे, हम थोड़ी सी बात करेंगे आईक्यू, इसका जो फॉर्मूला ये देखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट।
इसके फॉर्मूले में क्या है, IQ is equal to MA over में CA into में 100। बड़ा ही क्लियर सी बात है, IQ is equal to MA over CA। अब यहां पे IQ मैंने आपको बता दिया, इंटेलिजेंट क्वोशेंट। ये MA क्या होता है, जिसे मेंटल एज बोला जाता है, मानसिक आयु क्या बोला जाता है। बिल्कुल सही कहा ऋचा त्रिपाठी बेटा, कंफ्यूजन नहीं होगी। मुझे पता है ना बेटा मेरा बच्चा कहां कंफ्यूज होगा, मुझे पता है ये मेरा चाइल्ड कहां कंफ्यूज होगा, तो आपके सारा यहां पे क्लियर कर दिया है, सारा यहां पे क्लियर कर दिया। अब यहां पे दो शब्दों का खेल है, यहां पे आईक्यू मतलब दो शब्दों का खेल है। सबसे पहले बात करेंगे मेंटल एज की, मानसिक आयु क्या होती है। फिर बात करेंगे आपका सीए यानी कि क्रॉनिकल एज, कई बार इसको रियल एज भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रियल एज, यानी कि जिसको बोलते हैं वास्तविक आयु। सबसे पहले इसको करने से पहले हम लोग इसका मीनिंग समझेंगे। इसको करने से पहले बेटा क्या करेंगे, हम लोग इसका मीनिंग समझेंगे। अब देखिएगा यहां पे अगर मैं बात करूं, अगर मैं यहां पे बात करूं, सबसे पहले मानसिक आयु किसने दिया मेरे लाल? मानसिक आयु किसने दिया? एल्फ्रेड बिने ने दिया। ध्यान रखिएगा यहां से एक सवाल, मानसिक आयु का कॉन्सेप्ट किसने दिया? बिने ने दिया, ध्यान रखिएगा। अब मानसिक आयु का मतलब क्या होता है कि अपनी आयु वर्ग के अन्य व्यक्ति की तुलना में कितना विकास हुआ है, मानसिक आयु कहलाता है। अगर बच्चा 5 साल का है, दूसरे 5 साल के बच्चों की तुलना में वो कितना विकसित हो गया है। How much a child has developed in comparison to others, कितना वो दूसरे के कंपैरिजन में ज्यादा अच्छा हो गया है या जितना डाउन हो गया है, उसकी मानसिक आयु कहलाता है। सपोज, ध्यान से शब्दों पे ध्यान दीजिएगा, अगर बच्चा कितने साल का है? 5 साल का है, और 10 साल के बच्चे जितना क्या रखता है, दिमाग रखता है। ध्यान रखिएगा बेटा, बच्चा कितने साल का है? 5 साल का है, और 10 साल के बच्चे कितना दिमाग रखता है। तो मेरे लाल यहां पे बच्चे की रियल आयु, यहां पे क्योंकि मानसिक आयु की बात कर रहे हैं, बच्चे की मानसिक आयु 10 साल होगी। समझ में आ रहा है? बच्चे की मानसिक आयु कैसी होगी? 10 साल होगी। थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, ये बच्चा कितने साल का है दोस्तों? 5 साल का है, लेकिन इसका जो ये छोटा दिमाग है ना, छोटा दिमाग कितने साल के बराबर है? 10 साल के बराबर। तो इसकी मानसिक आयु हमारी 10 साल की होगी। सबको समझ में आ रहा है? तभी तो इतने कठिन कठिन सवाल कर पा रहे हैं। मैथ जिसको देख के बेहोशी आ जाता है, ये बच्चा तभी तो इतने कठिन सवाल कर पा रहा है। यानी इसकी मानसिक आयु कितनी है? 10 साल है। इतना समझ में आया? इतना समझ में आया? अब दूसरी बात करते हैं मेरे लाल, क्या है क्रॉनिकल एज? क्या है जिसको रियल एज भी बोलते हैं। शब्दों को ध्यान देखिएगा, क्रॉनिकल या रियल एक ही बात है, इसको हिंदी में वास्तविक आयु बोला जाता है। क्या बोला जाता है? वास्तविक आयु बोला जाता है मेरे लाल, बिल्कुल सही। यह आयु मनुष्य जितने साल का हो गया है, मनुष्य एग्जैक्टली कितने साल का हो गया है यह उसके रियल आयु को दर्शाता है। जैसे बच्चा कितने साल का है, 5 साल का है। बच्चा कितने साल का है, 5 साल का है, तो ये उसकी रियल आयु है। दोनों चीजें समझ में आ गई। Chronicle age, try to understand this two concept, number of question will depend on this. Real age 5 years, chronicle age 5 years, वास्तविक आयु 5 साल। अपार्ट फ्रॉम that मानसिक आयु 10 साल, मानसिक आयु 10 साल। थोड़ा सा अगर ध्यान रखेंगे, ई देखेंगे, थोड़ा सा क्या रखेंगे, ध्यान रखेंगे, ई देखेंगे, बहुत बढ़िया। ये देखेंगे, ई ऋतिक रोशन कोई मिल गया वाला, इसकी रियल आयु कितनी थी? रियल आयु बेटा कितनी थी? 20 साल। रियल आयु उसकी कितनी है? 20 साल है। और इसकी मानसिक आयु, ऋतिक रोशन की मानसिक आयु कितने साल की है भाई? बात करें तो छोटे बच्चे जितना 12 साल, 13 साल, 15 साल, यानी दिखने में तो पहाड़ हो गया, दिखने में तो पहाड़ हो गया, यानी 20 साल 22 साल, लेकिन दिमाग दिल तो बच्चा है जी। बात समझ में आ रही है? दिल तो क्या है, बच्चा है। तो मेरे भाई मेरे साथियों, ये दोनों कॉन्सेप्ट समझ में आया, मानसिक आयु क्लियर हो गया, वास्तविक आयु क्लियर हो गया। अगर ये क्लियर हो गया तो आपके सामने थोड़ा सा क्लियर करेंगे, आगे चलेंगे। ये जो फॉर्मूला, ये मेरे ख्याल से सबको 100% क्लियर हो गया होगा। किसी को कोई डाउट? किसी को मेरे भाई कोई डाउट? किसी को कोई डाउट? बहुत बढ़िया, एक बार इसी बात पे बोल देंगे, बोल बांके बिहारी लाल की जय। और भाई लाइक वाइक नहीं कर रहे, काहे नाराजगी है का भैया? नाराजगी है का? लाइक वाइक कर दो एक बार भाई। अब देखेंगे दोस्तों सवाल कैसा आता है। सवाल, एक 10 वर्ष का बच्चा 15 वर्ष के बच्चे के समान सोचता है। A child who is 10 years of real age can think equal to the child of 15 years. बच्चा 10 साल का है, 15 साल के बच्चे जितना दिमाग रखता है, उसका आईक्यू निकालना है। कौन सबसे पहले निकालेगा? कौन सबसे पहले निकालेगा? मैं देख रहा हूं यहां पे लगभग 1200 बच्चे पढ़ रहे हैं, लेकिन कमेंट खाली 100 बच्चे नहीं, कमेंट खाली 50 बच्चे कर रहे हैं, बाकी लोगों को सिलेक्शन नहीं चाहिए क्या भाई? एक बार फटाफट से बताएं कौन सबसे पहले आंसर देगा। वाह भाई वाह, दिल तो बच्चा है जी सर, अरे वाह शानदार, कैलकुलेशन भी कर दिया, बहुत बढ़िया, मजा ही आ रहा देख के, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत शानदार कह रहे हैं। और भाई 150 बता रहे हैं, बिल्कुल सही बता रहे हैं बेटा, चेक करते हैं ना एक बार। काफी लोग आंसर नहीं दे पा रहे हैं भैया। बच्चा कितने साल का है बेटा, ध्यान रखिएगा, बच्चे की रियल एज क्या है? 10 साल।
बच्चे की रियल एज क्या है? 10 साल, और सोचता कितने जितना है, मेंटल एज कितनी है? 15 साल। तो भैया फॉर्मूला क्या होता है? मेंटल एज ओवर में क्रॉनिकल एज इंटू में 100, यानी 15 बटे में 10 इंटू में 100, ये 0 से 0 कटा और 15 इंटू में 10 बराबर 150। टक से एक नंबर आ गया, टक से एक नंबर आ गया। भैया मुश्किल है क्या? मुश्किल है क्या? एक बार मुझे बताएं। क्वेश्चन समझना बहुत आसान है और क्वेश्चन लगता है सारे आईक्यू का क्वेश्चन, अरे लड्डू है भाई, क्या है? लड्डू है। आसान लग रहा है? अभी खाली 150 124 बच्चे, 124 बच्चे वो कर रहे हैं बेटा, 124 बच्चे आंसर देना, बाकी लोग आंसर नहीं दे रहे। सिलेक्शन चाहिए ना। अगला सवाल देखिए एक बार, अगला सवाल देखिए, सवाल नंबर 2, सवाल नंबर 2, फिर मैं थोड़ा सा छुपाऊंगा इसको। A child of 10 years scored 160 in IQ। एक बच्चा 10 साल का है और उसका IQ 160 है, तो उसकी मेंटल एज निकालिए। तो उसकी मेंटल एज, उसकी मानसिक आयु निकालिए। भैया क्वेश्चन ध्यान से पढ़ लें, आंसर को मैं थोड़ा सा छुपाना चाह रहा हूं, मैं देखना चाह रहा हूं कितने मेरे साथी समझ चुके हैं और कितने नहीं समझे हैं। फिर मैं लास्ट में तो अभी हल कराऊंगा ही कराऊंगा। फिर ध्यान रखिएगा, शब्दों को ध्यान दीजिएगा। बच्चा कितने साल का है? 10 साल का है, आईक्यू उसका 160 है और उसकी मेंटल एज निकालनी है। और शानदार एनर्जी, एनर्जी, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह मेरे लाल, बहुत बढ़िया कर रहे हैं, बहुत ही बढ़िया रिप्लाई दे रहे हैं और मेरा दिल गार्डन गार्डन हो रहा है भाई, मेरा दिल गार्डन गार्डन हो रहा है आप लोगों के आंसर देख के। बहुत शानदार खेल रहे हैं, लेकिन खाली 300 बच्चे आंसर दे रहे हैं, ये देख के दिल थोड़ा सा घबरा रहा है, क्या बाकी लोग नहीं समझ पा रहे हैं। बहुत शानदार बेटा, और आंसर क्या बता रहे हैं? 16 साल, बिल्कुल सही। जिनको समझ में नहीं आया ध्यान रखिएगा बेटा, जिनको समझ में नहीं आया, बच्चे का उम्र कितना है? 10 साल, यानी कि रियल एज कितनी है बेटा? 10 साल है। आईक्यू कितना है बच्चे का? 160 है। आईक्यू क्या है बच्चे का? 160 है। फॉर्मूला क्या लगाएंगे? IQ is equal to mental age all में रियल एज इंटू में 100। सही बात। आईक्यू 160, मेंटल एज हमें निकालनी है, इसको एम रहने दो। रियल एज हमारी कितनी है? 10 इंटू में 100, यही है बेटा। इससे ये कट गया, मेंटल एज इधर ये 10 क्या हो रहा है? मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर जाके क्या हो जाएगा? डिवाइड हो जाएगा। 160 बटे में 10 और क्या आ गया? 16 आ गया। So easy, so easy. इसका मतलब बच्चा 10 साल का है, और बच्चे का मानसिक आयु कितना आ रहा है? 16 साल आ रहा है। 10 साल का बच्चा 16 साल के बच्चे जितना दिमाग रख पा रहा है, तो यानी बच्चा कैसा है? बच्चा कैसा है? सुपर डुपर इंटेलिजेंट है बेटा, गिफ्टेड से भी ऊपर है। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है मेरे दोस्त? ऐसे सवाल आपके सीटेट में बहुत आएंगे, मैं आपको बता रहा हूं। ऐसे समझ वाले सवाल आपके सीटेट के पेपर में बहुत ज्यादा आने वाले हैं। समझ में आ रहा है? मजा आ रहा है? जितने लोगों को मजा आ रहा है एक बार टका टक टका टक बेटा लाइक भी करते रहे ताकि और मजा आए, और मजा आए। मुश्किल तो नहीं लग रहा है? मुश्किल तो नहीं लग रहा है मेरे भाई? अगला देखें, एक और आखिरी सवाल देख लेते हैं। अच्छा भाई, अब देखिए दोस्तों, एक टेबल है, एक टेबल है, वेरी इंपॉर्टेंट। इस पे कम से कम दो सवाल पेपर में बनते हैं। कैसे सवाल बनते हैं? दो सवाल पेपर में बनते हैं, वो भी मैं बताऊंगा यहां से क्या क्या सवाल बनते हैं। जैसे मैंने बोला मेरा स्कोर 99 है तो आपको पता लगा अरे बच्चा बहुत इंटेलिजेंट है। मैं कहूं मेरे CDP में 30 में से 30 है, अरे बच्चा तो बहुत तेज है, he is so much intellectual child. तो बेटा टेबल ये बताती है कि आप कितने पानी में हैं। टेबल क्या बताती है कि आप कितने पानी में हैं। अब देखिएगा, हमें बुद्धि लब्धि कैलकुलेट करना आ गया, हमें आईक्यू का अगर पता हो तो हम ये बता देंगे बच्चा कितने पानी में है, यानी बच्चे का लेवल क्या है। क्या बता देंगे बेटा? बच्चे का लेवल क्या है। सबसे पहले आपको टेबल में समझना क्या है, ये देखिएगा, ये देखिएगा, बच्चे का जो आईक्यू लेवल 90 से 109 है तो क्या होगा? एवरेज बच्चा होगा। मेरी बात को फिर ध्यान से सुनेगा, चाहे बच्चे का आईक्यू आ रहा है 92 आ रहा है, 98 आ रहा है, 100 आ रहा है, 109 आ रहा है, तो बच्चा कैसा होगा? एवरेज बच्चा होगा। बच्चा कैसा होगा? एवरेज बच्चा होगा। बेटा बात समझ में आ रही है? अब जैसे जैसे बच्चे का आईक्यू घटेगा, बच्चे का इंटेलेक्चुअल लेवल यानी कि डाउन हो रहा है, बच्चे का इंटेलेक्चुअल लेवल क्या हो रहा है? डाउन हो रहा है। और जैसे जैसे बच्चे का आईक्यू लेवल बढ़ेगा, यानी बच्चे का लेवल क्या हो रहा है? बढ़ रहा है। बच्चा इंटेलिजेंट, सुपर डुपर इंटेलिजेंट। अब देखिएगा यहां पे जो एक नंबर का सवाल ये बनता है, अब जितना इससे नीचे जाएंगे दूसरा सवाल ये बनता है, अगर बच्चे का आईक्यू 70 से कम है, बच्चे का आईक्यू क्या है? 70 से कम है, तो बच्चा कैसा होगा? रिटार्डेड की कैटेगरी में आ जाएगा, रिटार्डेड की कैटेगरी में आ जाएगा। अगर बच्चे का आईक्यू 70 से 79 है, बच्चा बॉर्डर लाइन पर है भैया, भाई मेरा बच्चा कहां पर है? बॉर्डर लाइन पर है। बच्चा डाउन भी हो सकता है, अप भी हो सकता है, यानी बिल्कुल यहां खड़ा है, इससे ऊपर चला गया तो नॉर्मल, इससे नीचे चला गया तो डाउन हो गया। तो ये पूछ लिया जाता है पेपर में, बॉर्डर लाइन, एक नंबर यहां से, एक नंबर यहां से, एक नंबर यहां से। अब जितना ऊपर चलेंगे यह पूछा जाता है 120 से 130 तक बच्चा सुपीरियर की कैटेगरी में आता है, बच्चा ऊपर जाना शुरू हो रहा है, बात समझ में आ रही है? बच्चा क्या हो रहा है, ऊपर जाना शुरू हो रहा है। तो यानी 120 प्लस वाला बच्चा, 130 प्लस वाला बच्चा वेरी सुपीरियर और गॉड गिफ्टेड कहलाता है। इस टेबल से दो सवाल पूछे जाते हैं। नॉर्मल बच्चे का आईक्यू कितना है, 70 से, नॉर्मल बच्चे का आईक्यू कितना है, 90 से 109। थोड़ा मैं टेबल हटा देता हूं और थोड़ा सा आपसे बैकग्राउंड में पूछता हूं, देखते हैं कितने लोग इसका आंसर बता पाते हैं। बहुत बढ़िया, देखते हैं भाई, जाग जाओ जाग जाओ, कितने लोगों के अंदर एनर्जी है वो देखना चाहता हूं मैं, कितने लोग हैं। अगर बच्चा नॉर्मल है तो आईक्यू क्या होगा, फटाफट से बताएं। अगर बच्चा मेंटली रिटार्डेड है तो आईक्यू क्या होगा, एक नंबर, दो नंबर, और तीसरा नंबर अगर बच्चा गिफ्टेड है तो आईक्यू क्या होगा। कौन सबसे पहले बताएगा? मैंने आपको तीन सवाल लिख दिए पेपर में। अगर बच्चा नॉर्मल है तो आईक्यू, अगर बच्चा मानसिक रूप से रिटार्डेड है तो आईक्यू, और अगर बच्चा गिफ्टेड है तो आईक्यू। कौन बताएगा भाई? वाह भाई वाह, स्वीटी, स्वीटी बेटा फटाफट बताएं। आहा, बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार कर रहे हैं भाई, बहुत अच्छा लग रहा है देख के बेटा, बहुत अच्छा लग रहा है। पहले वाले का आंसर बता रहे हैं 90 से 109, लॉक कर दें। एक नंबर सवाल यहां पक्का हो गया, लॉक कर दें 90 से 109। बहुत बढ़िया। मेंटली रिटार्डेड अगर बच्चे का आईक्यू लेवल 70 से कम जा रहा है, इसे लॉक कर दें, बिल्कुल क्लियर, लॉक कर दें, बिल्कुल क्लियर। अब बात करें गिफ्टेड बच्चे की, तो अभी हमने देखा 120 प्लस से जैसे ही बच्चा ऊपर जाना शुरू हो जाएगा गिफ्टेड की कैटेगरी में आ जाएगा। तीन सवाल पक्के हो गए, तीन सवाल पक्के हो गए मेरे भाई। तो ये हमारा आईक्यू का खेल है, ये टेबल पेपर में आती है, दिमाग में छाप लो, फोटो खींच लो, फोटो तू खींच मेरी फोटो, वही वाली कहानी कर दो, दिमाग में छाप लो बेटा। समझ में आ रही है बात? बहुत बढ़िया। आगे चले मेरे दोस्त, आगे चलें। अब आते हैं असली खेल तो अब शुरू होगा, असली खेल तो अब शुरू होगा। मैंने क्या बोला, आज की क्लास जिसने मिस कर दी 10 नंबर भूल जाओ, तो आज की क्लास में 10 नंबर अब पक्के होंगे बेटा। क्या बोले, अब करेंगे इंटेलिजेंस थ्योरी के सारे प्रिंसिपल एक एक करके पप्पू ट्रिक के साथ, दोनों पेपर में एक एक करके बेटा पप्पू ट्रिक के साथ, चाहे वो गार्डनर साहब का प्रिंसिपल है, एल्फ्रेड का है, स्पीयरमैन का है, थॉर्नडाइक का है। 100% टॉप करना है। कितनी एनर्जी चाहिए, क्या पढ़ना है मुझे बताएं, लेकिन टॉपर बनना है बेटा। बात समझ में आ रही है? बहुत बढ़िया। मोहम्मद हसन बिल्कुल सही कहा। अब जानते हैं बुद्धि के सिद्धांत, तो सबसे पहले बेटा कहां पहुंचते हैं? सबसे पहले पहुंचते हैं किसके पास? अल्फ्रेड बिने साहब के पास। सबसे पहला प्रिंसिपल ध्यान रखिएगा, सबसे पहला प्रिंसिपल नंबर 1, एक कारक सिद्धांत, वन फैक्टर थ्योरी। एक कारक सिद्धांत, वन फैक्टर थ्योरी। बेटा ए जो है इंग्लिश का कौन सा लेटर है? पहला लेटर है।
अल्फाबेट के हिसाब से ए इंग्लिश का पहला लेटर है। पप्पू ट्रिक क्या कहती है? एक कारक सिद्धांत अल्फ्रेड बिने ने दिया था। आपको याद ही नहीं रखना। अगर वन फैक्टर थ्योरी मतलब इंग्लिश का पहला लेटर ए होता है, पप्पू ट्रिक कहती है किसने दिया वो, क्योंकि पहला लेटर है, एक कारक सिद्धांत है, यानी एक नंबर पे कौन रहा, वो ए रहा, यानी कि अल्फ्रेड बिने। इन्होंने क्या माना भाई मेरे, ये हमारा पूरा ब्रेन है, एक ये कंप्लीट सेट है, इसका कोई डिवीजन नहीं है, इसका क्या है, कोई भी डिवीजन नहीं है। मजा आ रहा है, ट्रिक समझ में आ रही है मेरे भाई? ट्रिक मतलब पहला लेटर ए है, यानी कि जो एक कारक सिद्धांत अल्फ्रेड बिने ने दिया था, इनके हिसाब से क्या माना गया, बुद्धि एक क्या है, कंप्लीट सेट है, इसमें कोई डिवीजन नहीं है भैया। आप कोई भी काम करेंगे आपका पूरा का पूरा बुद्धि वहां इन्वॉल्व हो जाता है। ये इन्होंने क्या दिया, अल्फ्रेड बिने ने दिया। मजा आ रहा है ट्रिक के साथ, खत्म, एक नंबर पक्का। कुछ नहीं पढ़ना भाई मेरे, कुछ नहीं पढ़ना, इनका नाम आते ही एक नंबर पक्का, एक कारक, वन फैक्टर, टक्क से हो गया भाई, टक्क से हो गया। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है मेरे भाई, बहुत बढ़िया। अब थोड़ा सा आगे चले, चुटकियों में थोड़ा सा आगे चलें, ये देखिएगा दुई factor, two factor theory. Now moving towards the two factor theory. Two मतलब आप लोगों ने बहुत सुना स्पाइडरमैन, सुपरमैन, स्पाइडरमैन और सुपरमैन की बात कर रहे हैं, तो बेटा यहां इसको तोड़ दो ना मेरे भाई। स्पाइडरमैन का भाई का है स्पीयरमैन, यहां इसको तोड़ दो, एक यहां टूट गया, दूसरा यहां टूट गया। बेटा एक नाम को मैंने दो हिस्सों में तोड़ दिया। सुपरमैन का भाई स्पाइडरमैन, पप्पू ट्रिक का ध्यान रखें। सुपरमैन सबने देखा था, स्पाइडरमैन सबने देखा था दोस्तों, मूवी भी देखी है हमने। उसी का भाई स्पीयरमैन, स्पीयर अलग हो गया, मैन अलग हो गया। पप्पू ट्रिक कहती है दो हिस्सों में तोड़ दिया, यानी कि ये टू फैक्टर थ्योरी हो गया, यानी कि ये टू फैक्टर थ्योरी हो गया। मजा आया। अब जैसे ही पेपर में आएगा टू फैक्टर, एक बच्चे ने कहा सर ये सवाल तो यूपी टेट में भी आया था, मुझे नाम याद नहीं आ रहा था, मुझे बार बार सुपरमैन याद आ रहा था, आशीष सर का डायलॉग याद आ रहा था। तो मैंने कहा बेटा फिर क्या करा, बोला सर सुपरमैन तो था ही नहीं, स्पीयरमैन ने कहा टक से लगा दिया। मैंने कहा अरे वाह, ये तो कमाल ही हो गया, ये तो कमाल ही हो गया। तो दोस्तों ट्रिक याद रखने का तरीका टू फैक्टर थ्योरी स्पीयरमैन, समझ में आ रहा है? अच्छा, अब इसके बाद क्या होगा दोस्तों, ये देखिएगा इन्होंने क्या करा बेटा, दो चीजें बताई, मैं बताऊंगा यहां पे। इन्होंने सामान्य और विशिष्ट की बात बताई, क्या बताया? सामान्य और विशिष्ट की बात बताई। सबसे पहले मैं सामान्य की बात करता हूं, जी फैक्टर की बात करता हूं। बेटा जी मतलब क्या होता है? जी मतलब होता है जनरल, सामान्य। क्या होता है? सामान्य होता है, सामान्य होता है। ई देखिएगा, ई देखिएगा, जी से मैंने क्या बताया? सामान्य है। एक ऐसा इंसान है, नॉर्मल इंसान है, सुबह उठता है, धक्का मुक्की में सामान्य डिब्बे में जनरल बोगी में ट्रेवल करता है। क्या करता है? जनरल बोगी में ट्रेवल करता है। वो धक्का मुक्की करता है, किसी का पसीना किसी के मुंह पे जा रहा है, कोई सपना नहीं है, बस घिस घिस के जिंदगी निकाल रहे हैं। एक सामान्य जिंदगी। क्या हो रहा है? एक सामान्य जिंदगी। भीड़ का सामना, धक्का मुक्की, सीट मिल गई तो लगता है भगवान आज मैंने बहुत बढ़िया काम कर दिया था, आज मेरे को जनरल बोगी में सीट मिल गया। कोई सपना नहीं है, कोई सपना नहीं है, कोई उम्मीद नहीं है। आम इंसान है, रोटी खाता है, उठता है, सुबह ब्रश करता है, तैयार होता है, जाता है, मजदूरी करता है, फिर खाना खाता है, सो जाता है, फिर अगला दिन। आम आदमी, नो सपना। क्या बनोगे पता नहीं यार, जिंदगी जैसी चल रही है चलने दो, जिंदगी जैसी चल रही है चलने दो। बेटा बात सुन मारिए, ई कैसा है? स्पेसिफिक। ई कैसा है? स्पेसिफिक। जो छात्र जीवन है ना बेटा, जो छात्रों का जीवन है, जो स्टूडेंट का जीवन है, एक एक रुपए के लिए मोहताज होता है बेटा। मेरे को पता है बड़ा स्ट्रगल होता है, बच्चे का पैसा नहीं होता पढ़ने के लिए, किताबों के लिए, तो किसी तरीके से जनरल बोगी में ट्रेवल करके यहां से वहां पेपर देता है, भागता है, ये सब करता है, वो सब करता है। लेकिन अब नहीं मेरे लाल, मेरे भाई, अब नहीं करने दूंगा। मुझे क्या करवाना है? मुझे आपको जी से एस में लेके आना है। नौकरी लगने के बाद मम्मी पापा को एरोप्लेन में घुमाना है। मुझे आपको उस भीड़ से निकाल के मुझे आपको यहां लेके आना है। सही कि गलत? सभी लोग कमेंट करके बताएं, सभी लोग कमेंट करके बताएं। मुझे उन मम्मी पापा का, मां और पापा का सपना पूरा करना है। पापा मैंने टिकट करा दी, 10,000 की टिकट है, आप चलो घूमने। ये मेरा सपना है, ये मेरा सपना है, ये मेरा सपना है। मैं पेरेंट्स को इसमें घुमाना चाहता हूं। क्या आप नहीं सोचते ऐसा? मैं अपने किसी भी साथी को ये जी वाला जीवन नहीं देने देना था भाई, मेरे जिंदगी में ये जी वाला फैक्टर हटा दो, नहीं बनना चाहता मैं।
मैं जीवन में जी नहीं। जब आम बच्चा, अब पेपर आने वाला है ना, तो जो साधारण बच्चा होगा, जो धक्का मुक्की खाएगा, वो चद्दर तान के सो जाएगा। आज साधारण बच्चा है ना, उसको सर्दी लगेगा वो सो जाएगा। लेकिन जो स्पेशल है, कुछ करना है, जिसकी आंखों में सपना है, कह रहा आशीष सर रग रग में सीडीपी बस चुकी है, अब नींद नहीं आती जब तक सर पेपर क्रैक नहीं कर दूंगा, जब तक सर मैं नौकरी नहीं ले लूंगा, तब तक अब मुझे नींद कहां और चैन कहां। बेटा बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है दोस्तों? तो ये वो वाला क्या है, जी फैक्टर है। बात समझ में आ रही है? तो ये सपना पूरा करना है मेरे भाई, ये सपना पूरा करना है। सही बात, किसी को लग रहा नहीं कर पाएंगे, ये टू फैक्टर वाली थ्योरी समझ में आ गई। टू फैक्टर किसने दिया? Spearman. Two factor theory Pappu trick के साथ, two factor theory Pappu trick के साथ। और यहां पे दो फैक्टर काम आ जाते हैं, जनरल और सामान्य, जनरल और स्पेसिफिक। जनरल यानी सामान्य, एस फॉर स्पेसिफिक यानी कि विशिष्ट की बात कर रहे हैं, विशिष्ट की बात कर रहे हैं। टू फैक्टर खत्म, खल्लास, इसके बाद कुछ नहीं पढ़ना मेरे भाई, इसके बाद कुछ नहीं पढ़ना। आगे चले, आगे की कहानी देखते हैं। मौज कर दी सर, मौज कर दी, हाँ कि नहीं? हाँ कि नहीं? जब नौकरी मिलेगी तो क्या होगा? जब नौकरी मिलेगी तो क्या होगा? सूट होगा, बूट होगा, और एरोप्लेन वाला मेरा ड्रीम होगा, एरोप्लेन वाला मेरा ड्रीम होगा। जीतूंगा मैं सर, जीतूंगा। शानदार बेटा, आगे चलते, आगे चलते मैं दोस्तों। एक आता है बहुकारक, ध्यान रखिएगा, मल्टी फैक्टर थ्योरी। एक आता है बहुकारक मल्टी फैक्टर थ्योरी, ये भी पेपर में पूछ ली जाती है कई बार। मल्टी फैक्टर थ्योरी दोस्तों किसने दिया? बहुकारक का सिद्धांत किसने दिया? थॉर्नडाइक साहब ने दिया था। एक नंबर यहां पक्का करें, किसने दिया? थॉर्नडाइक साहब ने दिया। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया मेरे भाई। इन्होंने कहा, बोला कि इन्होंने बस यहां पर जो सवाल बनता है इनके हिसाब से चार लेवल आते हैं, स्तर, सीमा, क्षेत्र और गति। यहां से ज्यादा सवाल नहीं बनता है, इसलिए बस यहां पे आपको एक ओवरव्यू होना चाहिए कि multi factor theory given by Thorndike, and in this theory there are basically 4 levels. कितने लेवल भाई? 4 लेवल। कितने लेवल भाई? 4 लेवल। इसे ज्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना, क्योंकि वो पढ़ना है जो सीधा पेपर में आए, टाइम कम है ना, वो पढ़ना है जो सीधा एग्जाम में आए। सर यूपी टेट में वही आया था जो आप पढ़ाए थे, यूपी टेट में वही आया था जो आप पढ़ाए थे। अगला सवाल देखेंगे भाई, अगला देखेंगे दोस्तों भाई, बहुत बढ़िया। आगे चले भाई, अब देखिए, अब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट गार्डनर साहब के पास पहुंचे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यहां से 5 नंबर के सवाल कई बार पेपर में पूछ लिए जाते हैं, अलग अलग घुमा घुमा के पूछ लिए जाते हैं, घुमा घुमा के पूछ लिए जाते हैं। क्या होते हैं? घुमा घुमा के पूछ लिए जाते हैं। सबसे पहला बहुबुद्धि का सिद्धांत, जैसे ही आएगा बहुबुद्धि, बहुत सारी बुद्धि के बारे में बात करी इन्होंने। किसके बारे में बात करी? बहुत सारी बुद्धि के बारे में इन्होंने बात करी है। और क्या कहना चाह रहे हैं सर? बहुबुद्धि की बात कर रहे हैं। और क्या कहना चाह रहे हैं? टक से 1 नंबर आ जाएगा सर, मल्टीपल इंटेलिजेंस। कोई एक बार छेड़ तो दे बहुबुद्धि का कॉन्सेप्ट, कोई एक बार बहुबुद्धि का कॉन्सेप्ट छेड़ तो दे सर। मल्टीपल इंटेलिजेंस किसने दिया? गार्डनर साहब ने दिया। मजा आ रहा है, किसने दिया? गार्डनर साहब ने। पप्पू ट्रिक के साथ समझेंगे बस। अब देखिएगा, ये ध्यान रखिएगा, जब दुनिया साथ छोड़ दे तो आशीष की दो लाइनें याद रखिएगा मेरे भाई, जो अल्बर्ट आइंस्टीन साहब ने बोली है आपके लिए, बहुत ध्यान से पढ़िएगा, ध्यान से जरा पढ़िए इसको क्या बोलते हैं। तब तक मैं जल को ग्रहण कर लूं, जल को ग्रहण कर लूं भाई मेरे। बहुत ही बढ़िया कर रहे हैं, बहुत ही बढ़िया कर रहे हैं। Everybody is genius. Muskan, Richa, Ishank, Sapna, Dharmiki, Sandeep, Dhananjay, Ankita, everybody is genius. आप लोग स्पेशल हो मेरे भाई, स्पेशल हो, किसी से कम नहीं हो। ये छोरे और छोरियां किसी तक कम नहीं है, ये याद रखिएगा, आप जीनियस है। अगर मछली ये सोचे कि मैं उड़ नहीं सकती और चिड़िया ये सोचे मैं तैर नहीं सकती, तो पूरा जीवन इसी में चला जाएगा। इसलिए एंजॉय your life, जो आइंस्टीन साहब ने कहा, एंजॉय your life जो आइंस्टीन साहब ने कहा, और बहुत ही बढ़िया बोला बेटा, बहुत ही बढ़िया बात बोली। क्या सर मजा ही आ गया, मजा आ रहा है बेटा, चीजें समझ में आ गई, क्या बात है, बहुत बढ़िया। Everybody is genius, everybody is genius. बेटा क्लियर हो रहा है सबको? सबको क्लियर हो रहा है यहां तक? तो आप लोग जीनियस हैं मेरे भाई। और इनकी जो एक किताब बहुत वेरी इंपॉर्टेंट, इनकी एक किताब क्या, frames of mind, frames of mind paper में पूछा जाता है, केवीएस में सवाल आता है, frames of mind given by Howard Gardner.
Frames of mind given by Howard Gardner. इन्होंने एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग दोस्तों ध्यान रखिएगा 8 प्रकार की बुद्धि के बारे में बताया। कितने प्रकार की बुद्धि के बारे में बताया? 8 प्रकार की बुद्धि के बारे में बताया। बात समझ में आ रही है? टकाटक, एक नंबर यहां से और एक नंबर यहां से, 2 नंबर पक्के हो गए। आगे चले, ये देखिएगा, ये देखिएगा, कोई बढ़िया रीडिंग करता है, आहा, कोई बढ़िया पढ़ता है। ये देखिएगा, ये फोटो बहुत कुछ कह रहा है, ये फोटो बहुत कुछ कर रहा है, कह रहा है भाई। दोस्तों इसके बाद मुझसे बात कर लीजिएगा, परेशान मत होइएगा, इसके बाद मुझे फोन कर लीजिएगा, ठीक है बेटा। कोई बढ़िया बोलता है भाइयों और बहनों, कोई बढ़िया बोलता है, बढ़िया लीडर है, कोई बढ़िया गाता है। अरिजीत सिंह कुछ भी गा दिया, वर्ल्ड गा दिया, गुनगुना दिया, लंबियां सी जुदाइयां, कुछ भी बोल दिया, अरे भाई मजा ही आ जाता है, पैर थिरकने लगते हैं, टक टक टक। अरिजीत सिंह। दोस्तों ध्यान रखिएगा, ये कौन है? विश्वनाथ आनंद। कौन है? विश्वनाथ आनंद है। कोई बढ़िया क्या करता है दोस्तों? बढ़िया चेस खेलता है, आज पूरे देश में नाम है इनका, बढ़िया प्लेयर है। कोई जहां से खड़े होते हैं वहीं से लाइन शुरू हो जाती है, कोई जहां से खड़े होते हैं वहीं से लाइन शुरू हो जाती है। आज आप जितने भी मेट्रो स्टेशन देखते हो, किसी को फोन मिलाते हो, तो आज हमारा देश कोविड से लड़ रहा है, इनकी आवाज साहब की रिकॉर्डेड है, साहब की आवाज हर जगह। तो यानी कि क्या, सरोज खान एक अच्छे दोस्तों कहते हैं ना, एक अच्छे कोरियोग्राफर। और जब बच्चा बल्ला पकड़ता है, जब बच्चा बड़ा, जैसे ही बच्चा दोस्तों खड़ा होता है, खेलने लायक होता है, कहता है मैं सचिन तेंदुलकर बनूंगा। क्या बोले? सचिन तेंदुलकर बनूंगा। बल्ला उसके हाथ में आया और सचिन तेंदुलकर बनूंगा, वो कहानी करता है। मतलब कि क्या हुआ बेटा, मैं कह रहा, कहने का मतलब है स्पेशल है ये। क्या है? स्पेशल है। क्या है बेटा? स्पेशल है, स्पेशल है मेरे भाई। तो यानी कि इन्होंने जो बताया, इन्होंने बताया कि इंसान जो है उसमें 8 प्रकार की अलग अलग बुद्धि पाई जाती है। कोई बढ़िया लीडर कहलाता है, कोई बढ़िया सिंगर कहलाता है। तो हम एक एक करके इन सबको पकड़ेंगे दोस्तों। सबसे पहले मैं बात करूंगा भाषागत की। सबसे पहले बात करूंगा भाषागत की। भाषा पर अच्छी पकड़, शब्दों का जादू चला दिया सर, शब्दों का जादू चला दिया। कोई पागल कहता है, कोई दीवाना समझता है। याद आया किसके बोल है ये? पहले वाली बात करें, जो शब्दों का जादू चलाते हैं, शब्दों के जादूगर होते हैं, शब्दों के जादूगर होते हैं। कोई पागल कहता है, कोई दीवाना समझता है। कौन बोला ये? कौन बोला भैया? कुमार विश्वास। कौन बोला? चेतन भगत साहब। इस शब्दों के का हैं? जादूगर हैं।
वो याद आया हाफ गर्लफ्रेंड, हाफ गर्लफ्रेंड। कई बार पेपर में पूछा भी गया है नॉवल किसने लिखा है, कहानी किसने लिखी मेरे भाई, कहानी किसने लिखी? चेतन भगत। ये दिल्ली यूनिवर्सिटी में उन्होंने गाया। इनकी लाइन याद, it is better to be a good poet than a bad engineer. कौन बोला? चेतन भगत साहब के साथ साथ इन्होंने बोला कुमार विश्वास, कुमार विश्वास। दोस्तों बात समझ मारे? तो पहला ये क्लियर हो गया। दूसरी बुद्धि की बात करें, टकाटक देखेंगे बेटा, टकाटक देखेंगे, लेकिन आप लोग लाइक और शेयर का आंकड़ा बढ़ाते रहिए। आप लोग बेटा सेशन को शेयर करते रहिएगा। मेरी एनर्जी, जब तक मेरी एनर्जी दोस्तों आपसे है, जब तक आपके लाइक और शेयर बढ़ते रहेंगे, शेयर करते रहोगे, ये मैं इसी तरीके से पढ़ाता रहूंगा, मैं इसी तरीके से पढ़ाता रहूंगा। अश्वनी प्रकाश मेरे भाई, दो तीन बार हर एक बच्चा दो बच्चों को जोड़ेगा। गुंजिता, रिया, बासु, मोहम्मद शाहरुख, शिखा, सोनाली, हर एक बच्चा दो बच्चों को जोड़ेगा। बेटा दूसरी बात करते हैं तार्किक की, यानी जिनका मैथमेटिक्स स्ट्रांग होता है, जहां दूसरे को चक्कर आ जाते हैं, पगला जाता है मैथ देख के, इन लोगों का मैथ ही स्ट्रांग होता है भैया, इन लोगों का मैथ ही स्ट्रांग होता है। इन्होंने कहा बोला सर मैथ में आज पूरा देश। अब दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट सूचना, एक क्या है बहुत ही इंपॉर्टेंट सूचना दोस्तों, मेरा थोड़ा सा दिल कल दुख गया, कल मेरा थोड़ा सा दिल दुख गया बेटा। हमारे देश में कोरोना का दोस्तों जो थर्ड वेरिएंट है, हमारे देश में कोरोना का जो थर्ड वेरिएंट है जिसे ओमिक्रॉन बोला जा रहा है, क्या बोला जा रहा है? ओमिक्रॉन बोला बेटा, इंडिया में आ चुका है। कोरोना का थर्ड वेरिएंट ओमिक्रॉन इंडिया में दस्तक दे चुका है, इंडिया में दस्तक दे चुका है। तो मैं आप सभी लोगों से ये गुजारिश करूंगा बेटा, टेक केयर, अपना ध्यान रखें। जिसने वैक्सीन नहीं लगवाई बेटा वैक्सीन लगवा लें, डिस्टेंस, सोशल डिस्टेंसिंग रखें, मास्क जरूर लगाएं। सब लोग मेरी बात मानेंगे? सब लोग मेरी बात मानेंगे बेटा? जैसे हमने स्ट्रिक्ट, क्योंकि ओमिक्रॉन बताया जा रहा है पहले से भी बहुत ज्यादा खतरनाक है, तो प्लीज कोरोना की स्ट्रिक्ट गाइडलाइन का फॉलो करें। जो आपकी पहले प्रोटोकॉल थी सारी प्रोटोकॉल को फॉलो करें, मास्क लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग रखें। और तीसरी बात, जिसने वैक्सीन नहीं लगवाई है, तीसरी बात जिसने वैक्सीन नहीं लगवाई है बेटा वैक्सीन जरूर लगवा लें, क्योंकि ओमिक्रॉन की दस्तक आ चुकी है और ये वायरस पहले से भी ज्यादा खतरनाक है। ये वाला वायरस पहले से भी ज्यादा क्या है बेटा, खतरनाक है, बहुत ज्यादा खतरनाक है। तो मैं फिर यही कहूंगा, आप सभी लोग अपना ध्यान रखें, अपना ध्यान रखें, क्योंकि बेटा पेपर का टाइम है और पेपर के टाइम में आपको कोई गड़बड़ नहीं करना है, कोई गड़बड़ नहीं करना है मेरे लाल। तो यहां पे ध्यान रखिएगा, ये जो साइंटिस्ट लोग हैं इनका मैथ बहुत अच्छा होता है। इसे लोग कैसा होते हैं भैया? वैज्ञानिक होते हैं, ऐसे लोग क्या होते हैं? नोबेल पुरस्कार विजेता होते हैं। क्या होते हैं? नोबेल पुरस्कार विजेता होते हैं। जिसने नहीं लगवाई बेटा जरूर लगवाइएगा। बस मैं तो आपको सजेशन करूंगा, मैं नहीं चाहता मेरा कोई भाई, मेरे इस परिवार का कोई भी सदस्य, कोई भी सदस्य मेरे इस परिवार का, स्मिता दयाल, बुशरा, श्रुति, राजू, शिल्पी, हरेंद्र, मेरे भाई बिल्कुल, मुस्तकीम अहमद, किसी मेरे भाई इस परिवार में किसी भी सदस्य को ओमिक्रॉन की वजह से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आप भी लगवाएं और अपने परिवार में सबको वैक्सीनेट करवा दें बेटा। बात सुन मारिए, क्योंकि आप लोग शिक्षक हो और आप लोग देश को संभाल सकते हो, तो आप लोग आसपास के लोगों को भी यही शिक्षा दें। और जितने मेरे दोस्त वीडियो देख रहे हैं, प्लीज सभी लोग इसका स्पेशल ध्यान रखें। जान है तो जहान है, सही बात कह रहा हूं मैं, जान है तो जहान है यार, बाकी तो पढ़ाई वढ़ाई तो सब उसके बाद की बात है। सबसे पहले हेल्थ, सबसे पहले हेल्थ। जितने लोग मेरी बात से एग्री हैं, टकाटक टकाटक लाइक बढ़ा देंगे, हाँ सर सही कह रहे हैं, सर सही कह रहे हैं। और एक बार सेशन को शेयर कर देंगे मेरे भाई, बहुत ही बढ़िया कह रहे हैं सर, सेशन को शेयर कर देंगे। अब दोस्तों आगे चलते हैं, आगे की कहानी देशिक बुद्धि की बात करें। देशिक बुद्धि की बेटा, देशिक का मतलब होता है स्पेशल जिसको बोलते हैं, यानी जिसने स्पेस का सही तरीके से यूज करा हो, जगह का। मैंने भाई 100 गज का प्लॉट लिया और 100 गज के प्लॉट में कितना बढ़िया नक्शा निकाल सकता हूं। मैंने 100 गज का प्लॉट लिया और उसमें कितना बढ़िया नक्शा निकाल सकता हूं, कितना बढ़िया तरीके से लोगों को उसमें दोस्तों काम कर सकता हूं, ये ध्यान रखिए। देखो बिल्डिंग विल्डिंग बना दिए भैया, कैसे बना दिए समझ ही नहीं आता, कैसे बना दिया समझ ही नहीं आता। ऐसे लोग कैसा होते हैं भाई? ऐसे लोग विमान चालक होते हैं, ऐसे लोग नाविक होते हैं। पेपर में यहां से सवाल आता है, एक मूर्तिकार है, मूर्तिकार है वो कहां से, वो जो है मूर्तिकार है, वो गार्डनर की थ्योरी के कौन से उसके अंतर्गत आता है। मैचिंग में सवाल पूछ लिया जाता है, मैचिंग में सवाल पूछ लिया जाता है मेरे भाई, तो ये ध्यान रखिएगा। ऐसे लोग अच्छे आर्किटेक्चर होते हैं, बिल्डिंग ऐसा बना देते हैं एकदम बिल्कुल भौकाल मचा देते हैं। बात समझ में आ रही है बेटा? सवाल गलत मत करना, जो भी सवाल बनता है मैं आपको दिखा रहा हूं। कमाल कर दिया बेटा, बहुत बढ़िया है। अनन्या सबसे पहले बेटा सेकंड डोज ले ले बेटा, जिसका सेकंड डोज, मैंने भी अभी सेकंड डोज नहीं लगवाई है, तो दोस्तों सेकंड डोज जैसे ही आपका टाइम पीरियड आए, एक दिन की छुट्टी करो कोई बात नहीं, एक दिन पढ़ाई नहीं करोगे कोई बात नहीं, सेकंड डोज अगर किसी का भी रह गया तो जरूर लगवाएं बेटा। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? ठीक है बेटा, आगे चलें, आगे चलें। चौथी बात करें संगीतात्मक। हरिंदर आपको परेशान होने का जरूरत नहीं है, आप मुझे मैसेज में अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे दीजिएगा, मैं बात करूंगा। मेरे होते हो काहे की टेंशन बेटा, ध्यान रखिएगा।
संगीतात्मक बुद्धि, लता मंगेशकर जी, लता मंगेशकर जी, लता मंगेशकर जी, जुबिन नौटियाल दोस्तों आजकल बहुत फेमस है, इनका म्यूजिक कहते हैं ना बिल्कुल जिव्या पे सरस्वती माता, जिव्या पे ऐसी माता बैठी हुई है, तुरंत जो बोल दिया बस वही पैर थरथराने लगते हैं। दिल गलती कर बैठा है, आगे की लाइन आप पूरी करें। दिल गलती कर बैठा है, आगे की लाइन आप पूरी करें, फिल इन the blanks. ये क्या है? ऐसे लोगों का संगीतात्मक बहुत अच्छा होता है, ऐसे लोग अच्छे म्यूजिशियन होते हैं, रचयिता होते हैं। ऐसे लोग क्या होते हैं? रचयिता होते हैं, म्यूजिशियन होते हैं। बेटा बात समझ में आ रही है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया दोस्तों। अगली बात करें नेक्स्ट, दिल गलती कर बैठा है और गलती कर बैठा है दिल, वही कहानी है, संगीतात्मक, संगीतात्मक। बेटा बात समझ में आ रही है? अगला देखें, शारीरिक की बात करें, शारीरिक गति संवेदी बेटा जिसको क्या बोलते हैं? Bodily kinesthetic. किसकी बात कर रहे हैं? बॉडीली काइनेस्थेटिक की बात कर रहे हैं। ये देखिएगा, वो मौत का कुआं मेले में देखे थे, अभी गढ़गंगा का मेला लगा था मेरे भाई, अभी गढ़गंगा का मेला लगा था, वहां मौत का कुआं देखे। बच्चों से मैंने बात की, कहां देख रहे हो मौत का कुआं? वो गाड़ी लेके घुमाना, ठक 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 ठक, बात समझ मारिए। वो भाग मिल्खा भाग, जिसकी एनर्जी बहुत ज्यादा नेगेटिव थी उसको रेसर बना दिया। बात समझ मारिए, उसको रेसर बना दिया। तो ऐसे लोग दोस्तों याद आ रहा है, ऐसे लोग क्या होते हैं? अच्छे सर्जन होते हैं। वो Kabir Singh, I am not a road side Romeo, I am not a road side Romeo, वो कबीर सिंह याद आ रहा है, वो कबीर सिंह याद आ रहा है। तो ऐसे लोग बढ़िया क्या होते हैं? एथलीट होते हैं, जिसपे मैं सर्कल कर रहा हूं, 1 नंबर। ऐसे लोग बढ़िया डांसर होते हैं, 2 नंबर। ऐसे लोग अभिनेता अभिनेत्री होते हैं, 3 नंबर। बढ़िया खिलाड़ी होते हैं, जिम्नास्टिक होते हैं, पायलट होते हैं। बहुत बढ़िया मोहम्मद हसन, क्लियर हो रहा है बेटा, बात समझ में आ रही है? यहां पे पांच तरीके से पूछा जाता है। एक एथलीट है वो किस कैटेगरी में आएगा, एक पायलट है किस कैटेगरी में आएगा। बात समझ में आ रही है बेटा, बात समझ में आ रही है? क्लियर हो रहा है? आगे चलें भाई, आगे चलें मेरे दोस्त। अगला आता है गति संवेदी, अगला आता है दोस्तों इंटरपर्सनल।
इंटरपर्सनल यानी कि अन्य व्यक्तिगत बुद्धि की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? अन्य व्यक्तिगत बुद्धि की बात कर रहे हैं। बात समझ में आ रही है सबको? क्लियर हो रहा है भाई? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्या बात है सर, आप कोपड़ा को भूल गए। कैसे भूल सकते हैं भाई, कोपड़ा को कैसे भूल सकते हैं? बात समझ में आ रही है सबको? यहां तक क्लियर हो रहा है भाई? बहुत बढ़िया। और दोस्तों ऐसे लोग क्या होते हैं अच्छे? दोस्तों इंटर मतलब होता है दो लोगों के बीच में। इंटर मतलब क्या होता है? दो लोगों के बीच में। ऐसे लोग बढ़िया क्या होते हैं भैया? साइकोलॉजिस्ट। क्या चल रहा है तुम्हारे दिल की बात जानते हैं, क्या चल रहा है तुम्हारे दिल की बात जानते हैं, परामर्श काउंसलर करते हैं। अरे भैया भूल जा उसको, वो चली गई तू भूल जा। बढ़िया परामर्श करते हैं। 10वीं के बाद कौन सा सब्जेक्ट लूं, बढ़िया बताते हैं। अच्छे पॉलिटिशियन होते हैं। भाइयों बहनों इसके बाद सबको बिजली पानी फ्री मिलेगा, लेकिन वोट यहीं पे डालें। बिजली पानी फ्री मिलेगा, वोट यहीं पर डालें, ऐसा पॉलिटिशियन बोलते हैं। ऐसा क्या बोलते हैं? पॉलिटिशियन बोलते हैं। ज्योतिषी होते हैं, ज्योतिषी होते हैं, अपना भविष्य नहीं जानते लेकिन आपका भविष्य बताते हैं। वो तोता निकलता है, एक पर्ची उठाता है, तोता निकलता है और एक पर्ची उठाता है। बेटा बात समझ में आ रही है? तो ऐसा लोग क्या करते हैं दोस्तों? रिलीजियस गुरु होते हैं, सोशल वर्कर होते हैं, धार्मिक नेता होते हैं। बात समझ में आ रही है दोस्तों? बात समझ में आ रही है? बहुत प्रकार होते हैं। और दोस्तों उसके बाद आता है इंट्रापर्सनल। इंट्रा मतलब होता है अपने अंदर, इंट्रा मतलब खुद के अंदर झांक ले, मैं तो तेरे पास बंदे, खुद के अंदर झांक ले। अच्छा ये देख रहे हैं भगवान जी अंदर ही है क्या? भगवान जी अंदर ही है क्या? तो खुद के अंदर झांक ले, मेरी कमियां क्या हैं, strength, weakness, opportunity and threat. मेरी स्ट्रेंथ क्या है, मेरी कमियां क्या है, मेरे लिए अपॉर्चुनिटी क्या है और मेरे लिए थ्रेट क्या है। बात समझ में आ रही है बेटा? बात समझ में आ रही है? बहुत बढ़िया भाई, बहुत ही शानदार। तो दोस्तों ऐसे लोग क्या होते हैं? फिलोसफर होते हैं, स्पिरिचुअल लीडर होते हैं। फिलोसफर होते हैं, स्पिरिचुअल लीडर होते हैं। समझ में आ रहा है? और अब एक आखिरी प्रकार का ये देखिए स्पिरिचुअल, वो बैठ गए पीपल के पेड़ के नीचे साधना में। अरे भैया अभी उसका पढ़ने का टाइम है, अभी उसका सपने पूरे का टाइम है, काहे उसको आध्यात्मिक बना रहे हो भाई? काहे उसको आध्यात्मिक बना रहे हो? खुद के अंदर झांक बंदे, मैं तो तेरे पास में। बिल्कुल सही कहा। और दोस्तों ये आखिरी आता है इसका, प्रकृतिवादी।
मैं तो आपसे प्रेम करता हूं, प्रकृति से प्रेम करता हूं। जो नेचर लवर होते हैं, क्या होते हैं? नेचर लवर होते हैं, नेचर लवर होते हैं बेटा। क्या करते हैं? प्रकृति से प्रेम करते हैं। ऐसे लोग बढ़िया क्या होते हैं? किसान, पर्यटक, वनस्पति विज्ञान, प्राणी विज्ञान, पक्षी विज्ञान। देखा होगा आप सभी लोगों ने, आप सभी लोगों ने देखा होगा। तो बेटा वो कंटेंट जो सीधा आपके एग्जाम में आए, वो कंटेंट पढ़े जो सीधा आपके कहां आए? एग्जाम में आए। सीधी बात, नो बकवास। समझ में आ रही है बात? सीधी बात, नो बकवास। बेटा बात समझ में आ रही है? बात क्लियर हो रही है सबको? किसी को कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन? दंगल स्टार्ट करें? दंगल स्टार्ट होगा, लेकिन बेटा दंगल स्टार्ट करने पहले कम से कम जो है 2000 बच्चा लाइव आना चाहिए। और एक आखिरी अस्तित्ववादी, अगर तुम उजाले में विश्वास करते हो तो अंधेरे में विश्वास करना पड़ेगा। अगर तुम दिन में विश्वास करते हो तो रात में विश्वास करना पड़ेगा, तो रात में विश्वास करना पड़ेगा। मृत्यु के बाद जीवन, और टाइटल बड़े शानदार रखते हैं, टाइटल बड़े शानदार रखते हैं, लाइफ आफ्टर डेथ, डेथ के बाद जीवन, मृत्यु के बाद लाइफ। तो ऐसे लोग बेटा किसमें आते हैं? अस्तित्ववादी, एक्सिस्टेंशियलिस्ट बोलते हैं। जिंदगी, मौत, भूत प्रेत, इन सब पे। हालांकि इस पे सवाल कम आता है लेकिन पूछ लिया जाता है। टोटल 8 ही है, एक कम होता है। घोस्ट के बारे में बात करते हैं। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? तो मैं कहूंगा बेटा दंगल शुरू होगा, लेकिन उससे पहले आप लोग एक बार पहले सेशन को शेयर कर दें। एक बार मैंने बोला नहीं है शेयर करने के लिए, एक भी बार नहीं बोला है। आपका परिवार है, आपकी क्लास है, एक बार हर एक बच्चा सेशन को शेयर करेगा, सेशन को शेयर करेगा और आज 2000 बच्चे लाइव आएंगे। पहले सभी लोग ही बात कर रहे हैं, मोहम्मद शाहरुख, सोनाली गुप्ता, भाई परिवार में सबको बोल सकता हूं, और गुस्सा आता है अगर आप लोग नहीं करते हैं तो, कहें से कि परिवार में एक दूसरे से सब लोग जुड़े हुए हैं। शीलू, स्मिता, इंदू, एप्पल आईफोन कौन है भाई, जोरा, सीता, सभी लोग शेयर करेंगे और दंगल को शुरू करते हैं। पिछली बार भी दोस्तों सीटेट में, CDP में 30 में से 30 आए थे, इस बार भी आएंगे, इस बार भी आएंगे, वादा करूंगा पूरा। लेकिन अगर आप लोग मेरे साथ हैं, अगर आप लोग मेरे साथ हैं तो वादा पूरा करूंगा, ठीक है। पहले एक बार सभी लोग शेयर कर दो और हर एक बच्चे बढ़ा, और शुरू करते हैं आज का दंगल। आज का दंगल शुरू करते हैं। एक बार कटा कट कट टक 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 टक, जब तक मैं कर रहा हूं तब तक आप लोग बेटा ये शुरू हो गया दंगल। 10 दिनों में, बस ये 10 दिन जो पढ़ लेगा ना सिलेक्शन पक्का है। बस ये जो 10 दिन पढ़ लेगा सिलेक्शन पक्का है। तो जो 10 दिन में क्या पढ़े, एक भी क्लास मिस मत करें, चाहे सीटेट की, एचटेट, सुपर टेट और यूपीटेट, कोई सा भी पेपर दे रहे हैं, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको एक साथ मिल रहे हैं, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको एक साथ मिल रहे हैं। तो शुरू करते हैं। आपकी स्क्रीन पे आता है पहला क्वेश्चन, टक से आता है पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया।
ध्यान से खेलिएगा, ध्यान से खेलिएगा भाई मेरे। क्या बोल रहे हैं? एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों की, a teacher make use of variety of task to cater to the different learning style of her learners. ठीक है, अधिगम शैलियों को संतुष्ट करने के लिए वैविध्यपूर्ण कार्यों का प्रयोग करती है। वह किससे प्रभावित है भाई? कोहलबर्ग के नैतिक विकास, गार्डनर के बहुबुद्धि विकास, वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक या प्याजे के संज्ञानात्मक। खटाखट खटाखट खट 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 खट। भाई क्या बोले? बी, क्योंकि गार्डनर ने बहुत सारी बुद्धि के बारे में बताया था। टक से आंसर देंगे। अभी गार्डनर पर आया, सवाल आ गया, सवाल आ गया। अगला सवाल, अगला सवाल, लॉजिकल मैथमेटिकल इंटेलिजेंस किसकी बात कर रहे हैं मेरे भाई? तार्किक गणितीय बुद्धि। तार्किक गणितीय बुद्धि डैश से संबंधित है भाई, किससे संबंधित है? तार्किक गणितीय बुद्धि अभी अभी समझाया, पूरे देश में कोरोना नया वायरस आ चुका है, किससे संबंधित है भाई? Multiple intelligence. D for Dangal, D for Dangal. टक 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 मार रहे हैं भाई, बहुत शानदार, मजा आ रहा है। अगला सवाल देखिएगा, अगला सवाल देखिएगा। एक बच्चा 16 साल का है, बच्चा कितने साल का है? 16 साल का है, ध्यान रखिएगा। और परीक्षण में उसको 75 नंबर आते हैं, ये उसका आईक्यू है। मानसिक आयु निकालनी है, कौन सबसे पहले बताएगा? 124 लोग आंसर दे रहे हैं, 124 लोग आंसर दे रहे हैं, बाकी लोग का क्या होगा? बेटा जिसको सिलेक्शन चाहिए सभी लोग आंसर दें, ठीक है। इससे आपकी हेजिटेशन निकलेगी, इससे आपका हेजिटेशन निकलेगा। बात समझ में आ रही है? अब देखिएगा आईक्यू कितना दे रखा है बेटा, आईक्यू हमारा है 75। आपका मेंटल एज नहीं पता, रियल एज कितना है 16 इंटू में 100, एम कितना हो जाएगा 75 इंटू में 16 बटे में 100, 25 तीय 75, 25 चौका 100, 4 चौका 16, 3 इंटू 4 12, 12। कितना हो गया भाई मेरे? 12 हो गया। सही आंसर क्या हो जाएगा? D for Dangal. Pappu trick याद रखें, जब भी भूल जाएं पप्पू ट्रिक याद रखें। अगला सवाल, अगला सवाल मेरे भाई क्या बोल रहे हैं? आईक्यू स्कोर क्या बोल रहे हैं? बुद्धि लब्धांक IQ score are generally dash correlated with academic performance. बुद्धि लब्धांक सामान्यतः डैश रूप से शैक्षणिक निष्पादन से संबंधित होते हैं। सबसे ज्यादा किससे संबंधित होते हैं? क्या परफेक्टली, हाईली, मॉडरेटली और लीस्ट? किसी का बुद्धि लब्धांक ज्यादा है तो पप्पू ट्रिक्स ऑन में आ रही है, किसी का बुद्धि लब्धांक ज्यादा है तो नॉर्मली किससे संबंधित होगा? B4 भालू बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं? हाईली बुद्धि होगा, बिल्कुल सही कह रहे हैं। बी को लॉक कर दो सर, फोर्थ का बी, क्योंकि ऐसा पाया गया है जिसका आईक्यू ज्यादा है उसका एकेडमिक्स भी ज्यादा होता है, बच्चे के अच्छे नंबर आते हैं। तो क्या हो जाएगा? बी फॉर भालू। सोचिए जरा, सोचिए जरा बेटा, सवाल देखते जाएं। अगला सवाल, अगला सवाल मेरे भाई, अगला सवाल, आंसर सभी लोग दें। अगर 2000 बच्चा देख रहा है तो 2000 उत्तर दें, नहीं तो क्या होगा, आप समझ रहे हैं, नहीं तो क्या होगा। और सवाल का ओपन चैलेंज करके दिखाएं। Theory of multiple intelligence implies the following except. जादू वाला सवाल है, ये चकमा वाला सवाल है। कौन सा सवाल है? पांचवा। बहुबुद्धि की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं? बहुबुद्धि की बात कर रहे हैं। बहुबुद्धि सिद्धांत निम्नलिखित निहितार्थ देता है किसके सिवाय? विषयों के विभिन्न तरीकों से प्रस्तुत किया जाता है, संवेगात्मक बुद्धि बुद्धि लब्धि से संबंधित नहीं है, विभिन्न तरीकों से सीखने का आकलन किया जा सकता है, या बुद्धि प्रक्रमण संक्रियाओं का एक विशिष्ट समुच्चय है। एक विशिष्ट क्या है? समुच्चय है। 5 नंबर का सवाल, और बिल्कुल सही बता रहे कई लोग। भाई दोस्तों 5वें नंबर का सवाल बताएं, क्या बात है। कुशु भाई पटेल बोल रहे हैं, शायद नाम जल्दी में बेटा यही पढ़ा गया, नाम जल्दी में यही पढ़ा गया, और कह रहे हैं सर सी को लॉक कर दो, सी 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 को लॉक कर दें। संवेगात्मक बुद्धि बुद्धि लब्धि से संबंधित नहीं है, ये नहीं बोला गया था, सिवाय मतलब नहीं की बात कर रहे हैं। सही जवाब सी हो जाएगा। सही जवाब क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। सबको समझ में आ रहा है? अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 6 की बात कर रहे हैं। Question number 6, one of the identical twin brother is adopted by socially economical rich family. ये जुड़वा बच्चे ले लिए भैया, कैसा बच्चा ले लिया? जुड़वा बच्चा ले लिया, ए और बी जुड़वा बच्चे थे। जुड़वा मूवी देखे वही वाली कहानी है। एक बच्चे को कैसा ले लिया? एक बच्चे को रिच परिवार ने ले लिया, और एक बच्चा कहां चला जाता है? गरीब परिवार में चला जाता है। हिंदी मूवी का कहानी पूरा का पूरा, हिंदी मूवी का कहानी बात समझ मारिए। ये जुड़वा बच्चा एक को धनाढ्य परिवार गोद ले लेता है, दूसरे को निर्धन परिवार। एक वर्ष के बाद उनके बुद्धि लब्धांक के बारे में कौन सा कहना कथन बिल्कुल सही होगा? सबसे सही बात क्या होगी? निर्धन परिवार वाले लड़के की अपेक्षा धनी परिवार वाला बच्चा ज्यादा अधिक अंक प्राप्त करेगा। भैया ये कैसा हो सकता है? कहा जो अमीर है, अगर अमीर वाला होता तो सारे अमीर आज लोग जो है, सभी अमीर लोग क्या है, टॉप पोजीशन पे होते दोस्तों। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, दोनों समान रूप से अंक प्राप्त करेंगे, ये भी कैसा हो सकता है? धनी सामाजिक आर्थिक परिवार वाले लड़के की अपेक्षा निर्धन परिवार लड़का अंक प्राप्त करेगा, यानी कि जो गरीब है वो बढ़िया नंबर लेके आएगा। का भाई गरीब बालक ज्यादा बढ़िया नंबर लेके आएगा क्या? बिल्कुल गलत है, नहीं तो सारे गरीब बच्चे आईएएस बने हुए होते। सामाजिक आर्थिक स्तर बुद्धि लब्धांक को प्रभावित नहीं करता है। आप किसी भी सामाजिक स्तर से हो, आपके पापा कुछ भी करते हैं, आप किसी भी परिवार से हो, उससे आपका आईक्यू पर फर्क नहीं पड़ता है। क्या होता है? आईक्यू पर फर्क नहीं पड़ता। तो D for Dangal, D for दंगल। बेटा बात समझ में आ रही है? D for Dangal clear हो रहा है। अगला सवाल, अगला सवाल मेरे भाई देखिएगा, अगले सवाल की बात कर रहे हैं। क्या बोले? Which one of the following could be an end stage of child processing bodily kinesthetic intelligence? इनमें से कौन सा शारीरिक गति बुद्धि रखने वाले बच्चे की अंतिम अवस्था है? दोस्तों किसकी बात कर रहा हूं मैं, किसकी बात कर रहा हूं? बॉडीली काइनेस्थेटिक की। बॉडी बिल्कुल रबड़ है, अरे भैया रबड़ का पुतला बना दिए है बॉडी को, बिल्कुल क्या बना दिए? रबड़ का पुतला। क्या वो ओरेटर होगा, अच्छा वक्ता होगा? बोलने से और बॉडी के फ्लेक्सिबिलिटी से क्या है कोई फर्क नहीं पड़ता भैया। क्या वो पॉलिटिकल लीडर होगा? नहीं होगा मेरे भाई। क्या वो सर्जन होगा या पोएट होगा? सर्जन होगा या पोएट होगा? काफी लोग सही बता रहे हैं सर, वो क्या होगा? सर्जन होगा। कितना कैंची घुसाना है, कितना चुकुर चुकुर करना है भाई, कितना कैंची घुसाना है, कितना ऊपर उठाना है, कितना कट्टे से काट देना है। अगर हल्का सा भी गलत काट दिया तो क्या होगा? प्रभु से मिला देंगे। अगर हल्का सा भी गड़बड़ हो गया तो प्रभु से मिला देंगे और पूड़ी बंटवा देंगे। तो दोस्तों वही वाली कहानी है कि ये क्या हुआ, शल्य चिकित्सक, सर्जन की बात कर रहे हैं। समझ में आ रहा है? अगर पोइट की बात करते तो ये शब्दों वाला खेल होता दोस्तों। कौन सा खेल होता? शाब्दिक होता। बात समझ में आए? बढ़िया क्या होता? वक्ता होता। क्लियर हो रहा है? बात समझ में आ रही है? हल्का सा भी गड़बड़ हो गया, हल्का सा भी गड़बड़ हो गया भैया तो क्या होता? प्रभु से मिला देते और पूड़ी बंटवा देते। बात समझ में आएगा? क्लियर हो रहा है? बहुत बढ़िया। आगे भाई, लेकिन लाइक वाइक शेयर वेयर नहीं कर रहे यार। 2000 बच्चा कहाँ है अभी तक? जितना लोग देख रहे हैं करते रहो भाई। ये देखिए, जब ऐसे बच्चों को देखता हूं ना बेटा, दिल पसीज जाता है। ऐसे बच्चों को जब देखता हूं तो क्या होता है, दिल पसीज जाता है। आप लोग मुझसे एक कमिटमेंट करिए, जब आप लोग कल को सरकारी टीचर बन जाएंगे, ऐसे बच्चों पे स्पेशल ध्यान देंगे। कल को जब आप सरकारी टीचर बन जाएंगे, ऐसे बच्चों को भी दोस्तों दिल से पढ़ाएंगे, इग्नोर नहीं करेंगे। कमिटमेंट, इग्नोर नहीं करेंगे दोस्तों, इग्नोर नहीं करेंगे।
सही बात है दोस्तों, इग्नोर नहीं करेंगे, सरकारी टीचर बन के दिखाएंगे तो ऐसे बच्चे का भी पूरा ध्यान रखेंगे, पक्का। जो लोग बिल्कुल सही कह रहे हैं, जो लोग मेरी बात से एग्री हैं, टकाटक टकाटक वो सेशन को शेयर कर देंगे। आगे चले बेटा। और जिनका आखिरी मौका है, ये मौके पे चौका लगाना है भैया, उनका सीटेट का नया क्रैश कोर्स आ गया है, उनके साथ हरियाणा टेट का नया क्रैश कोर्स आ गया है और मैथ का एक स्पेशल बैच भी आ गया है। तो आप लोग कैसा ले सकते हैं दोस्तों, और इसमें अपना फोटो लगवा सकते हैं ताकि दुनिया आपको देखे, अरे बच्चा तो वहां पढ़ता था। तो दोस्तों कोड लगाकर आप टीचिंग का महापैक ले सकते हैं। कोड का है Y199, code का है Y199। पूरे एक साल की तैयारी आशीष के साथ कर सकते हैं। पक्का सर, पक्का करेंगे सर। अरे मुझे पूरा विश्वास है इस परिवार पर, पूरा यार, पूरा विश्वास है मेरे भाई। अगला सवाल, कोड ध्यान रहेगा Y199। आगे देखें भाई, क्वेश्चन नंबर 8 की बात कर रहे हैं, 8 की बात कर रहे हैं। Classification of students in different group on the basis of their IQ। सबसे पहली बात तो दोस्तों बांटना ही गलत है, कभी भी बच्चे को क्लासिफाई नहीं करना है, बांटना गलत बात है। ये बच्चे को उसकी आईक्यू के हिसाब से क्या कर रहे हैं, बांट रहे हैं। ये एक नेगेटिव वर्ड है, बांटना नहीं है कभी पेपर में। तो उसके आधार पर विभिन्न समूह में गत विद्यार्थियों का वर्गीकरण उनकी स्वयं गरिमा को डैश करता है, उनके शैक्षणिक निष्पादन को डैश करता है। अगर मैं दोस्तों बच्चों को बांट दूं, अरे इंटेलिजेंट बच्चा इस लाइन में बैठेगा, जो डफर बच्चा इस लाइन में बैठेगा, ये बच्चा इधर बैठेगा, इससे क्या होगा भैया, इससे होगा क्या, बच्चे का मोरल गिर जाएगा। इससे क्या हो जाएगा, बच्चे का मोरल गिर जाएगा दोस्तों। होगा कि नहीं होगा, एक बार सभी लोग बताएं, होगा कि नहीं दोस्तों। इंक्रीज वाला तो ऑप्शन ही काट दीजिए, इंक्रीज वाला तो ऑप्शन ही काट दीजिए। अगर मैं बच्चों को बांट दूंगा तो क्या हो जाएगा भाई, उसका मोरल गिर जाएगा। सर हमारे साथ पार्शियलिटी कर रहे हैं, भेदभाव कर रहे हैं, सर मेरे साथ क्या कर रहे हैं, भेदभाव कर रहे हैं। बेटा क्या हो जाएगा, और बिल्कुल सही बोले सर, घट जाएगा, उसकी परफॉर्मेंस भी घट जाएगी और उसका मोरल टक से नीचे गिर जाएगा, उठा नहीं पाएगा वो। तो आप कल को जब टीचर बन जाए बेटा, कभी भी भेदभाव मत करना, दिल से पढ़ाना यार, दिमाग से नहीं, दिल से पढ़ाना। बहुत दुआएं मिलती हैं, बहुत दुआएं मिलती हैं। बहुत बढ़िया भाई, शानदार। आगे चले मेरे दोस्त, आंसर खाली 320 लोग दे रहे हैं, 320 लोग खाली आंसर दे रहे हैं, बाकी लोग नहीं दे रहे भैया। काहे नाराज हो मुझसे, नाराजगी है का मुझसे? आगे देखिए भाई, आरपीएम की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, रेवेंस प्रोग्रेसिव मैट्रिक्स। इक्वल सवाल बहुत पूछा जाता है, इसको बोलते हैं आरपीएम। ये एक इंटेलिजेंस का टेस्ट है, टेस्ट के अंतर्गत आता है। रेवंस का प्रोग्रेसिव मैट्रिक्स कई बार पेपर में पूछ लिया जाता है, is an example of dash test. ये एक एग्जाम्पल किस तरीके के टेस्ट का उदाहरण है? Verbal IQ, culture free IQ, non group IQ, या बात करें पर्सनैलिटी की, या बात करें पर्सनैलिटी की, बात करें पर्सनैलिटी की। आरपीएम किस तरीके के आईक्यू को दर्शाता है, किस तरीके के टेस्ट को दर्शाता है? और कह रहे हैं सर बी को लॉक कर दो सर। मेरे टॉपर्स एक चीज मुझसे और प्रॉमिस करिए, टॉपर मेरे इसी ग्रुप से होगा, सीटेट में टॉपर इसी ग्रुप से होगा। मैंने तो ऐलान कर दिया है, आप लोग करते हो कि नहीं करते हो? टॉपर मेरे इसी ग्रुप से होगा। ये जो 1600 बच्चा देख रहा है ना, यही सब बच्चा टॉप करेगा, मैंने तो बोल दिया है। आप लोग मेरा साथ देंगे इस मुहिम में, बताएंगे कि नहीं बताएंगे? सताएंगे मेरे साथ, साथ देंगे बेटा तो बिल्कुल। और जो बच्चे रेगुलर हैं उनका परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया चल रहा है, और जो बच्चे बाद में ज्वाइन करें बेटा, कोई भी वीडियो देखने के लिए आप यूट्यूब पर सर्च कर लें CDP by ashish sir. अगर आपको कोई भी वीडियो मेरी पुरानी नहीं मिल रही है तो आप लोग यूट्यूब पे जाके सर्च कर लें CDP by ashish sir. एक बार सभी लोग इसको अपने कमेंट बॉक्स में डालेंगे, सभी लोग इसको अपने कमेंट बॉक्स में डालेंगे। कैसा सर्च करना है, देखो ये मेरी शान बढ़ा देते हैं, ये मेरे अंदर तूफान जगा देते हैं। कह रहे हैं सर कैसा सर्च करेंगे, बहुत बढ़िया, और मुझे पूरा विश्वास है टॉपर आप लोग ही होंगे। तो सीडीपी कैसे बेटा सर्च करेंगे? किसी ने सर्च करा क्या ये? लक्ष्मी नारायण, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा। हरिकेश आप मुझे एक बार कॉल कर लीजिए, कोई भी कंफ्यूजन हो, ठीक है, जिसको कोई कंफ्यूजन है बेटा मुझे कॉल कर ले। बाकी सर्च कैसे करना है बेटा, जिसने सर्च करा CDP by ashish sir सब लोग डालेंगे उसके अंदर, और जिसने सर्च करा आपको वीडियो देखने के बाद बेटा कॉन्फिडेंस बढ़ा कि नहीं बढ़ा वो भी कमेंट करके बताएं, ताकि बाकी साथियों का भी कॉन्फिडेंस बढ़े। हाँ सर वीडियो देखने से फायदा मिला है। कोई किताब का जरूरत नहीं है आपको, कोई किताब का जरूरत नहीं है बेटा। CFP नहीं, CDP by Ashish sir. Clear हो रहा है? क्लियर हो रहा है? बहुत बढ़िया, बहुत शानदार क्लियर हो रहा है भाई, बहुत बढ़िया। आगे चले मेरे दोस्त, 10 नंबर सवाल, 10 नंबर सवाल की बात कर रहे हैं। क्या बोले? The world comprehensive, world comprehensive, comprehensive मतलब क्या होता है मेरे दोस्त? व्यापक। कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब क्या होता है? व्यापक, ठीक है।
मैथ किंग समझ ले बेटा, देख लेंगे अभी, टेंशन ना ले, हो सकता है मुझसे भी गलती हो सकती है, ऐसा नहीं कह रहा मैं। कई बार क्या होता है दोस्तों, टाइपिंग करते करते टाइप कुछ और कर रहे होते हैं, चला जाता कुछ और है, तो अगर कोई गलती होगी तो उसे एक्सेप्ट करेंगे ना, जल्दीबाजी हो गया तो मेरे से एक बार बात कर लें, क्लास के बाद बात कर लें बेटा, देख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, लेकिन परेशान मत होइए। तो बोल रहे हैं the word comprehensive in the scheme of continuous and comprehensive evaluation, CCE। Paper में क्या आता है? CCE आता है, कॉन्टिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन। आजकल पेपर में बहुत पूछा जा रहा है। इसमें दो वर्ड आते हैं, C for continuous and C for comprehensive, C for continuous and C for comprehensive. बेटा बात समझ में आ रही है, सबको क्लियर हो रहा है? तो उसमें जो व्यापक शब्द है डैश के अलावा निम्नलिखित के द्वारा समर्थित है, किसको छोड़कर, चकमा वाला सवाल है, किसको छोड़कर बात कर रहे हैं बेटा, किसको छोड़कर? बहुबुद्धि सिद्धांत सही है, सूचना प्रक्रमण सिद्धांत, जेपी गिलफोर्ड या एल एल थर्स्टन। इस सवाल पे बहुत बवाल हुआ है, इस सवाल पे बहुत बवाल हुआ है, कॉम्प्रिहेंसिव, और इसका आंसर अब आप लोग सही बता रहे हैं। बहुत फायदा होता है सर, बुक की जरूरत नहीं पड़ती है। बच्चों का रिप्लाई सर, हमने सर्च करा cdp by ashish करके, तो इसका बहुत फायदा हुआ, बच्चे रिप्लाई कर रहे हैं भाई, बहुत बढ़िया दोस्तों, और बिल्कुल फायदा मिलेगा ही मिलेगा। और इसका जो सही बेटा सही आंसर है बी ऑप्शन, इसको नोट कर लें। इस पर बहुत सारा बवाल हुआ है कई बार, इस पर क्या हुआ है, बहुत सारा बवाल हुआ है, तो 10th का क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा। सूचना प्रक्रमण का सिद्धांत, सूचना प्रक्रमण का सिद्धांत, समझ में आ रहा है? अगला सवाल देखिएगा, स्टर्नबर्ग, जैसा ही नाम स्टर्नबर्ग आएगा, इसकी पप्पू ट्रिक क्या कहती है भैया, स्टर्नबर्ग की कैप, सी से क्रिएटिव, ए से एनालिटिकल, पी से प्रैक्टिकल। सी से क्रिएटिव यानी कि सृजनात्मक, ए से एनालिटिकल यानी कि आपका क्या हो जाएगा, विश्लेषणात्मक, पी फॉर प्रैक्टिकल यानी बिल्कुल बेसिक वाला हो जाएगा, बिल्कुल क्या हो जाएगा, बेसिक वाला हो जाएगा। तो स्टर्नबर्ग जैसे ही आया पप्पू ट्रिक लगाया, पप्पू ट्रिक लगाया, जिसको ट्रायड्स यानी तीन शब्दों का खेल है, और तीन शब्द क्या है, CAP cap. आशीष के पप्पू ट्रिक क्या बोलती है, CAP cap, CAP cap बोलती है ना। बोल रहे हैं किसको छोड़कर, फिर चकमा, फिर क्या हो गया, फिर चकमा, किसको छोड़कर, कॉम्पोनेंशियल, सोशल, एक्सपेरिमेंटल, कंटेक्चुअल, अव्यभूत, सामाजिक, आनुभाविक या संदर्भगत की बात कर रहे हैं, या संदर्भगत की बात कर रहे हैं। और बहुत शानदार बता रहे हैं सर, बी को लॉक कर दो, बी फॉर भालू, वाह भाई वाह।
सामाजिक की बात कौन करता है? जितने लोग देख रहे हैं यार लाइक करो यार, 1500 काहे लाइक है भैया? अगर 1700 बच्चे देख रहे हैं तो 1500 काहे लाइक है भैया? 1500 काहे लाइक है? कम से कम लाइक का आंकड़ा बढ़ाओ भाई। अगले 10 सेकंड के अंदर आपका लाइक 2000 पहुंच जाना चाहिए जितने लोग देख रहे हैं। अगर दोस्तों मेहनत कर रहा हूं मैं आपके लिए, 4-4 5-5 घंटे एक वीडियो बनाने में लगा रहा हूं, कॉन्सेप्ट अलग अलग किताबों से एनसीईआरटी, तो दोस्तों इतना तो मेरा गुरु दक्षिणा बनता है, बनता है। तो टकाटक टकाटक लाइक होना चाहिए। और कौन बोला, कौन बोला सर सामाजिक का मतलब तो क्या है सर? वाइगोत्स्की है। ये तो सर वाइगोत्स्की ने दिया था, यहां इनका क्या रोल आ गया? इन्होंने तो टोपी पहनाया था, इन्होंने क्या करा था? टोपी पहनाया था, स्टर्नबर्ग साहब की टोपी। बात समझ में आ रही है? बहुत बढ़िया, बहुत शानदार खेल रहे हैं भैया, बहुत शानदार खेल रहे हैं। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, बी हो जाएगा। और दोस्तों एक बहुत ही आवश्यक जानकारी आपको बता दूं, बहुत ही आवश्यक जानकारी आपको बता दूं, कल है शनिवार। कल क्या है बेटा? कल है क्या? शनिवार है। कल शनिवार है, तो कल सुबह 10 बजे बहुत स्पेशल कराने वाला हूं। कल सुबह 10 बजे आप सभी लोग बता दें, कल सुबह 10 बजे मैं आपको 100 प्रश्न का मॉक टेस्ट लूंगा, 100 प्रश्नों का मॉक टेस्ट लूंगा। क्या आप लोग तैयार हैं? और लास्ट में मैं टॉपर बताऊंगा किसने टॉप करा। क्या आप लोग तैयार हैं 100 प्रश्न के मॉक टेस्ट के लिए? एक बार सभी लोग बताएं। कल की क्लास बहुत स्पेशल। आकांक्षा, हिबा अनवर, स्मिता गुप्ता, समता, वंदना मौर्य, इंदु गुप्ता, योगेंद्र, बेटा कल जो है सुबह 10 बजे, जैसा कि आप लोग 10 बजे जुड़ते हैं, कल 100 प्रश्नों का मॉक टेस्ट होगा, 100 प्रश्नों का। क्या आप लोग तैयार हैं अपने आप को प्रूफ करने के लिए कि कितना पानी में है? तैयार है सभी लोग? देखे भैया क्या पढ़े हो पूरे साल भर, क्या पढ़े हो पूरे साल भर? 100 प्रश्नों का मॉक टेस्ट। और मुझे एक और चीज बताइएगा दोस्तों, अगर आपको सेशन बढ़िया लगता है, अगर आपको सेशन बढ़िया लगता है और लगता है आशीष सर मेहनत कर रहे हैं हमारे साथ, तो बेटा एक भी क्लास मत छोड़िएगा। मैं फिर कहूंगा, आपको कोई क्लास नहीं छोड़नी है, आप एक भी क्लास नहीं छोड़िएगा। ये जो मैं 10 दिन कराऊंगा, एक भी क्लास मत छोड़िएगा। और दोस्तों अगर सेशन अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा अगर आपको सेशन समझ में आता है। लेकिन मैं एक बात की गारंटी देता हूं, अगर जो बच्चा मेरे कहे अनुसार पढ़ लेगा 30 में से 30 जरूर लेके आएगा, लेकिन उसमें कहे अनुसार उसको पढ़ना पड़ेगा।
कहे अनुसार पढ़ना पड़ेगा। तो आप आज लोग पूरा सिलेबस सारा वीडियो देख डालिए और कल मुझसे मिलिए सुबह 10 बजे teachers adda पर। बेटा बात सुन मारिए, जाते जाते ये आंकड़ा 1800 से ऊपर का लाइक होना चाहिए। और ये आपका होमवर्क वाला सवाल है, मुझे ये सवाल आपको होमवर्क में इसका आंसर बताइएगा, इसका आंसर मुझे होमवर्क में बताइएगा। और मैं यही कहूंगा you are best, मैं यही कहूंगा दोस्तों, मैंने तो आपको टॉपर मान लिया है, क्या आप उस लायक काम करने के लिए तैयार हो? You are best, you are best. तो अपना ध्यान रखें और स्माइलिंग फेस के साथ कल मिलते हैं सुबह 10 बजे। 100 सवालों का दंगल, 100 सवालों का दंगल देखना ना भूलें। अगर सिलेक्शन चाहते हैं तो देखना ना भूलें। टेक केयर दोस्तों, बिंदास रहें, मस्त रहें और अपना ध्यान रखें। कल मिलते हैं सुबह 10 बजे। Take care.